नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का PW OnlyIAS पर। हम लोग देख रहे हैं अभी 2023 में हिंदी साहित्य मेंस की परीक्षा में जो भी प्रश्न पूछे गए, कल हम लोगों ने फर्स्ट पेपर का विश्लेषण किया कि उनमें जो प्रश्न आए वो कैसे प्रश्न रहे, उनका क्या अप्रोच होना चाहिए, उत्तर में क्या सामग्री आप डालें, कैसे भूमिका, मुख्य भाग और निष्कर्ष पर चर्चा करें। आइए आज विचार करें हम लोग पेपर टू पर, हिंदी साहित्य सेकंड पेपर में जो इस वर्ष यानी 2023 में प्रश्न पूछे गए उन पर हम लोग बिंदुवार चर्चा करें और देखें कि कैसे प्रश्न पूछे गए। उससे पहले एक नज़र आप लोग यहाँ डाल सकते हैं कि प्रत्येक वर्ष सेकंड पेपर से 23 में, 22 में, 21 में, 20 में, 19 में, 18 में प्रत्येक टॉपिक से कितने कितने प्रश्न आए हैं। तो ये आपको एक डाटा दिया हुआ है जिसका आप लाभ ज़रूर लें। कितने प्रश्न आए हैं, उनको कैसे टेकल करना है और कितना फोकस करना है। ये जो आपको आंकड़ा दिया गया है इसका एक मतलब होता है कि आप कितना फोकस करें एक टॉपिक पर। जैसे आप देखिए 23 में कबीर पर एक है, 22 में दो है, 19 में दो, 20 में दो, यानी कबीर कितने महत्वपूर्ण हैं। ऐसे ही सूरदास, तुलसीदास, ये तीनों भक्ति काल के टॉपिक तैयार कर लें तो लगभग आपका 40% सिलेबस तैयार हो जाता है। ऐसे ही आप देखें कि जो गद्य खंड है, सेकंड पेपर का एक पद्य खंड है, गद्य खंड, गद्य खंड में भी देखिए तो इस तरीके से प्रश्नों का विवरण दिया गया है जो प्रतिवर्ष पूछे गए हैं। इनकी संख्या कितनी है, आप इनको गौर करेंगे तो आप उस टॉपिक पे ज़्यादा फोकस कर पाएंगे। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि जब आप आंसर लिखते हैं, मुख्य परीक्षा में आप शामिल होते हैं, तो कुछ एक अप्रोच होता है, कैसे लिखें, कैसे फोकस करें, मूल्यांकन अपने से हम कैसे करें, कहाँ हम कमज़ोर होते हैं उस पर पहले से मेहनत करके जाएं। तो ये जो प्रश्न दिए गए हैं ये चीज़ें आपको शायद मालूम है, नहीं मालूम है तो सुन लीजिए कि हिंदी साहित्य के फर्स्ट पेपर में भी प्रश्न संख्या एक और पाँच अनिवार्य होता है। और यहाँ भी आप देखेंगे सेकंड पेपर में भी प्रश्न संख्या एक और प्रश्न संख्या पाँच अनिवार्य होता है। यहाँ व्याख्या के प्रश्न पूछे जाते हैं, बाकी आप चयन कर सकते हैं। बाकी प्रश्नों पर आप अपनी ओर से एक विकल्प ले सकते हैं कि भाई किस प्रश्न को लिखें हम, किस खंड को लिखें। आइए व्याख्या वाले मुद्दों पर हम बात करें। सबसे पहले याद रखिएगा कि जो व्याख्या है, व्याख्या कभी भी पंक्ति की नहीं होती।
व्याख्या पंक्ति की करने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि जो आप करेंगे उसे भावार्थ कहेंगे। अगर व्याख्या पंक्ति की आप करते हैं तो वो भावार्थ है। इसलिए व्याख्या करते समय कुछ चीज़ों को ध्यान रखिएगा कि आप जो रचनाकार है, रचनाकार का एक दर्शन होगा, रचनाकार का जीवन दर्शन होगा, रचनाकार ने उस रचना को किसी उद्देश्य से लिखा होगा, यानी उसमें कोई सामाजिक चेतना होगी, रचनाकार की कोई भाषा रही होगी, रचनाकार किसी काल धारा से जुड़ा होगा। अब जैसे ये पंक्तियां हैं, तो ये पंक्तियां कबीर माया मोहिनी जैसे मीठी खाण, खाण समझते हैं, चीनी के भूरा को कहते हैं। अब माया के विषय में कबीर अगर चर्चा कर रहे हैं तो कबीर का जीवन दर्शन आप जानिए। कबीर जिस काल धारा से जुड़े हुए, भक्ति काल से, और उसमें भी कबीर निर्गुण धारा से जुड़े हैं। निर्गुण में भी संत धारा या ज्ञानाश्रयी धारा से जुड़े हैं। अब अगर कुछ चीज़ें आप जेहन में बैठा लें, पूरी पंक्ति आप बेशक ना समझ पाएँ, दो लाइन समझ पाएँ। कबीर माया मोहिनी जैसे मीठी खाण, सतगुरु कृपा भई नहीं तो करती भाण। हम लोग आम बोलचाल में भी कहते हैं भाण में जाइए, तो भाण में जाइए का मतलब है सांसारिक प्रपंचों में फंसिए, दुनियादारी में फंसिए, जिंदगी को तल्ख बनाइए, परेशान रहिए। संत कबीर माया का विरोध करते हैं और कहते हैं कि माया के दो रूप हैं, कामिनी और कंचन। कामिनी माया लोगों को व्यभिचार में फंसाती है और कंचन माया सोना, कामिनी यानी चंचल स्त्री, कंचन यानी सोना। तो कंचन रूपी माया लोगों को धन संग्रह में फंसाती है और इससे समाज में विषमता का जन्म होता है। संत कबीर का जो दर्शन है अद्वैतवाद, या उनके दर्शन पर शंकराचार्य के अद्वैत का प्रभाव, हठ योग का प्रभाव, वैष्णव भक्ति का प्रभाव, सूफीज्म का प्रभाव, सांख्य दर्शन का प्रभाव, इस्लाम के एकेश्वरवाद का प्रभाव, इन प्रभावों को यदि आपने क्लास में ढंग से पढ़ा है तो एक चीज़ समझेंगे कि कबीर एक नैतिक समाज की कल्पना कर रहे थे और नैतिक समाज तभी विकसित होगा जब वह समाज व्यभिचार से मुक्त होगा, संयमित होगा।
नैतिक समाज तभी विकसित होगा जब उस समाज में विषमता से मुक्ति मिलेगी और उसकी जगह समाज में समता या समरसता होगी। अब इसका एक दूसरा पहलू है कि संत कबीर मानते हैं कि ब्रह्म एकमात्र सत्य है, जीव की सत्ता ब्रह्म से अलग नहीं, यह अद्वैतवाद है। फिर भी यदि जीव ब्रह्म से अलग थलग दिखाई पड़ता है तो इसका कारण है माया। माया यानी अज्ञान। यह मान लेना कि मेरी सत्ता ब्रह्म से अलग है। अज्ञान का विरोधी शब्द है ज्ञान। जैसे ज्ञान आ जाए कि मैं ब्रह्म का ही अंश हूं, अहम ब्रह्मस्मि, शंकराचार्य का अद्वैत, इस ज्ञान के आते ही अज्ञान खत्म, अविद्या माया खत्म, ब्रह्म जीव का ये भेद खत्म हो जाता है, दोनों मिलकर एक हो जाते हैं, इसे ही अद्वैत कहा जाता है। कबीर के विषय में कहा गया कि उन पर जो दर्शन है अद्वैतवाद, यानी दर्शन के क्षेत्र में जो अद्वैतवाद है, साधना के क्षेत्र में वही रहस्यवाद या हठयोग साधना है, भीतर भीतर ब्रह्म जीव का मिलना। अब समझिए, संत कबीर ने माया का विरोध दो अर्थों में किया। एक तो आध्यात्मिक अर्थ में, जहां ब्रह्म और जीव के बीच माया भेद उत्पन्न करती है, भेद द्वैत, दोनों मिलकर के एक हो जाएं अद्वैत। और दूसरी बात की माया का विरोध उन्होंने किया सामाजिक अर्थ में, क्योंकि माया के कारण ही लोग कामिनी और कंचन से ग्रसित होते हैं। कंचन यानी हाय पैसा, हाय रुपया, धन जमा करना, अतिशय संग्रह करना, इससे समाज में विषमता जन्म लेती है। अब इस पंक्ति को अगर लिखना हो तो आप क्या लिखेंगे? प्रस्तुत पंक्तियां संत कबीरदास के द्वारा रचित हैं या कबीर ग्रंथावली से ली गई हैं, इनका संदर्भ प्रसंग जो है वो माया के विरोध से जुड़ा हुआ है। माया का विरोध हम कैसे करेंगे? ज्ञान के द्वारा। और ज्ञान देगा कौन? गुरु। इसलिए कबीर के पदों में सतगुरु की महिमा, बार बार कबीर कहते हैं गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए। बार बार कबीर कहते हैं कबीर लागा जाइया लोकवेद के साथ, आगे थे सतगुरु मिले या दीपक दिया हाथ। तो यहाँ भी देखिए कि कबीर माया मोहिनी, जैसे कबीर कहते हैं कबीर माया महाठगिनी हम जाने।
तिरगुण फांस लिए कर बोले बोले मधुरी बानी। या कबीर कहते हैं, कबीर माया पापिनी फंद ले बैठी हाटी। तो इस पापिनी माया से जो लोगों को बहुत मीठी लगती है, उलझाने वाली, कोई बचा सकता है तो गुरु। अब लिख सकते हैं कि उपर्युक्त पंक्तियों में माया का विरोध है, गुरु की महिमा है। जहाँ भी ब्रह्म का स्वरूप निर्गुण होगा वहाँ रहस्यवाद की उत्पत्ति होगी, वहाँ गुरु की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि गुरु ही रहस्यवादी जटिलता को खत्म कर सकता है। माया के स्वरूप को समझा सकता है, उससे साधक को बचा सकता है। यही प्रक्रिया कुंडलिनी जागरण है। गुरु की महिमा से ही साधक अपनी कुंडलिनी को जागृत कर सकता है, सांसारिक प्रपंचों से मुक्त हो सकता है। अब आप विशेष में लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ सामाजिक संदर्भ से भी जुड़ी हैं, आज भी प्रासंगिक हैं। आज भी संवैधानिक मूल्य को देखें तो उसमें समता की बात की गई है। समता तभी स्थापित होगी जब विषमता खत्म होगी, धन का केंद्रीकरण खत्म होगा। मार्क्सवादी दृष्टिकोण से भी देखें तो साम्यवाद का यही मतलब होता है। फिर आप बता सकते हैं विशेष में कि कबीर की भाषा पंचमेल खिचड़ी है, कबीर के पदों में कई प्रकार की उलटबांसियों का प्रयोग है, प्रतीकात्मकता का प्रयोग है, उनकी भाषा सहज है, दरबारी नहीं है, शास्त्रीय नहीं है। कुछ लोगों ने अनगढ़ कहा, लेकिन ये भाषा सामाजिक प्रयोजन से जुड़ी है। लिख देंगे, व्याख्या हो जाएगी। तो समझ में आ रहा है दोस्तों, कितना सिंपल है। हम बार-बार सोचते हैं कि व्याख्या में क्या करें। जैसे मान लीजिए दूसरी व्याख्या को अगर देखें तो दूसरी व्याख्या इसमें सूरदास की होनी चाहिए। अब उस पंक्ति पर हम देखें तो सूरदास की ये जो पंक्ति है इसको देखिए, जहां भी पदों में नंद नंदन आ जाए, मधुकर आ जाए, ऊधो आ जाए, तो समझिए कि वो सूरदास की पंक्ति है, भ्रमर गीत सार से ली गई है। भ्रमर गीत सार जो है वो सूर सागर का अंश है और लगभग इसके दसवें स्कंध के चार सौ से कुछ अधिक पदों को संकलित करके आचार्य शुक्ल ने भ्रमर गीत सार नाम दिया। रचना तो है सूरदास की, मूल रचना है सूरसागर। भ्रमर गीत सार को अगर आपने पढ़ा है और समझा है तो उसमें तर्क है ज्ञान बनाम प्रेम का।
उद्धव ज्ञान का तर्क लेकर के आते हैं और गोपियों के पास एकमात्र आधार प्रेम है। गोपियों का प्रेम जो है वो एकनिष्ठ है, तन्मय प्रेम है, अविभाजित प्रेम है। गोपियां कहती हैं उधो मन ना भये दस बीस, एक हु तो सो गयो श्याम संग। गोपियां कहती हैं उर्मे माखन चोर गड़े। गोपियां कहती हैं हमारे हरि हारिल की लकड़ी। कृष्ण हमारे लिए एकमात्र सहारा है, एकमात्र आधार है। अब अगर इन पंक्तियों को देखेंगे तो नंद नंदन मोहन सो मधुकर, मोहन कृष्ण भंवरे की तरह है। मधुकर का अर्थ भंवरा। ये जो रचना है भ्रमर गीत सार, उसका एक तर्क है कि पुरुष जो है वो भंवरे की तरह है, वो फूल फूल कली कली मंडराता रहता है, फूलों का रस चूसता है और उड़ जाता है, वह एक जगह नहीं टिकता। सामंती समाज में पुरुष भी ऐसा था, भंवरे की तरह। ये रचना संकेत देती है कि जो नारी है उसका प्रेम पूरी तरह तन्मय एकनिष्ठ है, उसमें विकल्प नहीं है। नारी जब प्रेम करती है पुरुष से तो तन मन धन सब कुछ अर्पित कर देती है। नारी के प्रेम में समर्पण होता है और पुरुष का प्रेम जो है वह मनमानी स्वेच्छाचारी पर आधारित होता है। पुरुष का मन एक जगह टिक ही नहीं सकता। इसलिए गोपियां कहती हैं कि मोहन जो हैं वो मधुकर की तरह हैं। और मधुकर का के मीत भय, भला ये भंवरे भी किसी के दोस्त होते हैं क्या? दिवस चार की प्रीति सगाई, सोले उड़ अनत गए। चार दिनों की बस इनकी प्रेम सगाई होती है। प्रेम में ये छल करते हैं और प्रेम में लूट करके सब कुछ फिर कहीं और उड़ जाते हैं। इसलिए गोपियां कहती हैं ऊधो सब स्वार्थ के लोग, ये पुरुष स्वार्थ के लोग हैं। आपुन के लिए करत कुब्जा संग हम ही सिखावत जुग। ये तो कुब्जा के प्रेम में फांस गए, केली करना शुरू किए, प्रेम क्रीड़ा से जुड़ गए और हमें योग सिखा रहे हैं। गोपियां कहती हैं काहे को गोपीनाथ कहावत। उद्धव जी इतना तो पूछिएगा, जब हमसे प्रेम करते थे तो गोपीनाथ कहलाते थे, अब तो अब तो प्रेम राखियो कुब्जा संग, अब किन नाम धरावत। अब कुब्जा से प्रेम कर लिया, अब नाम बदल क्यों नहीं लेते। अब देखिए इन्हीं भावों को यहाँ इन पदों में दूसरे रूप में व्यक्त किया गया। गोपियां कहती हैं कि है काहे की प्रीत, जो मधुकर की तरह भंवरे की तरह हैं, भला उनसे प्रेम कैसे किया जाए। और एक रूपक गढ़ती हैं, जो कीजे तो जल रवि और जलधर की सी रीत। और अगर ऐसे लोगों से प्रेम कीजिए तो प्रेम कीजिए किसकी तरह? जल, रवि सूर्य और जलधर बादल।
जैसे जल से प्रेम मीन मछली करती है और सूर्य से प्रेम कमल करता है, जलधर बादल से प्रेम चातक पक्षी करता है, चकवा चकई। पानी कितना निष्ठुर है, मछली अपना प्रेम कभी नहीं बदलती। पानी जाल से होकर के बह जाता है, लेकिन मछली उसके लिए तड़पती रहती है, उसे ही पुकारती रहती है, याद करती है, उसी की याद में तड़प के मर जाती है। सूर्य जब तक चमकता है तब तक कमल उसको एक टक देखता है, प्रेम करता है, और सूर्य जैसे अस्त होता है कमल झुक जाता है। सांध्य कमल, अवांगमुखी कमल, उसकी पंखुड़ियां बंद हो जाती हैं, कमल झुक जाता है। जब तक सूर्य रुद्र रूप में चमकता रहता है तब तक उससे प्रेम, लेकिन सूर्य उसकी परवाह नहीं करता। और ऐसे ही बादल स्वाति नक्षत्र की बूंदें जब बरसती हैं तो चातक अपनी प्यास बुझाता है, लेकिन वो नक्षत्र तो सिर्फ साल में एक बार बरसता है। यानी वो बादल भी, वो जलधर भी चातक पंछी की कद्र नहीं करता। ऐसे ही कृष्ण का प्रेम है। गोपियां कहती हैं कि कृष्ण भी मधुकर की तरह हैं, हमारे प्रेम का मर्म नहीं जानते, हमारे प्रेम की कद्र नहीं करते। अब देखिए कितना सिंपल रूपक है। तलफत जरत पुकारत सुन सठ नाही न यह रीति। ये भी भला कोई रीति है। एक तरफ बिहारी कहते हैं कि दृग उर्झत टूटत कुटुम जुरत चतुर चित प्रीति, परत गांठ दुर्जन ही ये दई नहीं यह रीति। एक तरफ दरबारी कवियों का प्रेम है और इधर सूरदास का प्रेम है, गोपियों का प्रेम। कहती हैं कि ये भी कोई रीति है कि हम तुम पर जान कुर्बान करें, हम तुम्हारे लिए तड़पें, हम तुम्हारे लिए जलें, हम तुम्हारा ही नाम पुकारें। तुम कितने सठ हो, तुम कितने बेपरवाह हो कि हमारी परवाह नहीं करते। अब देखिए ये पंक्ति है, कहती हैं गोपियां, अरे ये भी कोई प्रेम की रीति है, ये एक तुमसे इतना अनन्य प्रेम करे और तुम उसका ध्यान न रखो। तो इसको कैसे लिखिएगा, कितना सिंपल है। लिखे प्रस्तुत पंक्तियां सूरदास रचित सूरसागर के भ्रमर गीत सार अंश से ली गई हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ प्रसंग प्रेम और ज्ञान योग से जुड़ा हुआ है। पुरुषों की स्वेच्छाचारी और महिलाओं के तन्मय अविभाजित प्रेम से जुड़ा हुआ है। फिर लिखिए मुख्य भाग में कि उपर्युक्त पंक्तियों में गोपियां कृष्ण को मधुकर या भंवरे के रूप में देखती हैं। सामंती समाज में पुरुष भंवरे की वृत्ति से ग्रसित थे।
महिलाएं अपना सर्वस्व पुरुष पर कुर्बान करती हैं और फिर भी महिला समाज में उल्टा कहलाने को विवश है, और पुरुष महिला का सर्वस्व भोग करके भी उसका मन तृप्त नहीं होता। भंवरे की तरह फूलों का रस चूस, चूसना और उड़ जाना उसकी प्रकृति है। दिखाइए, नारी के लिए प्रेम का अर्थ सर्वस्व समर्पण और पुरुष के लिए प्रेम का अर्थ सर्वस्व भोग। फिर भी पुरुष प्रेम में एकनिष्ठ नहीं होता और नारी एकनिष्ठ होती है। प्रस्तुत पद में जल, जलधर, कमल, सूर्य जैसे कई प्रतीकों के माध्यम से इस प्रेम की परिभाषा गढ़ी गई है। जिस प्रकार मछली जल से एकनिष्ठ प्रेम करती है और जल उसकी परवाह नहीं करता, उसी प्रकार गोपियों का प्रेम है। वो कृष्ण से अनन्य प्रेम करती हैं, उनके हृदय में एक ही स्थान है जो कृष्ण से परिपूर्ण है। इसलिए कहती हैं, उधो मन न भये दस बीस, एक हु तो सो गयो श्याम संग को आराधेश। काश ऐकाश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, एक दूसरा हृदय होता तब हे उद्धव जी हम उस हृदय से तुम्हारे ज्ञान योग को सुन लेती, लेकिन हम तो सिर्फ प्रेम करती हैं कृष्ण से और हम तो कान्ह केली की भूखी। अब लिख सकते हैं विशेष में, ये पंक्तियां आज भी सारगर्भित हैं, प्रासंगिक हैं, पुरुषों की स्वेच्छाचारी वृत्ति को दर्शाती हैं। आज भी प्रेम के ऐसे स्वरूप देखे जा सकते हैं। विशेष में और लिखना चाहें लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियों में रूपक का प्रयोग है, उपमा का प्रयोग है। सूरदास जी उपमा के प्रयोग में अत्यंत सशक्त थे। शुक्ल जी भी लिखते हैं कि उपमा पर उपमा और उत्प्रेक्षा पर उत्प्रेक्षा कसते चले जाते हैं। पंक्तियों को षटपदी नाम दिया गया। जिस प्रकार भंवरे के छह पैर, उसी प्रकार पंक्तियां भी षटपदी। इनकी भाषा ब्रजभाषा है, पूर्वी ब्रजभाषा आप कह सकते हैं। कई बोलियों के इसमें शब्द जुड़े हुए हैं, बुंदेली भी है, कन्नौजी भी है, खड़ी बोली ब्रज के भी शब्द हैं। लिख लेंगे? अरे हाँ या ना, पक्की बात लिख लेंगे ना दोस्तों। अब देखिए, ये जो तीसरी व्याख्या है, राम विरोध न उबरसी शरण विष्णु अज ईस। अगर आपने सुंदरकांड को पढ़ा है जो आपके सिलेबस में है, तो सुंदरकांड का एक प्रकरण है कि शुक और सारण, ये रावण के जो दो दूत हैं छद्मवेश में राम पक्ष की सेना में पहुंचते हैं।
राम के शिविर में पहुंचते हैं और चाहते हैं बहुत चीज़ को अस्त व्यस्त करना, लेकिन ये दोनों पहचान लिए जाते हैं और फिर लक्ष्मण अंतिम एक चेतावनी भेजते हैं, एक पतरी भेजते हैं, चिट्ठी। ये दोनों रावण के पास आकर के कहते हैं कि हे रावण, हे दशानन, अगर बात को आप समझ गए, बात समझ करके रीझ गए, तब तो समझिए आपके कुल का और आपका भी कल्याण है। बातन मन ही रिझाई सठ, जनी घालसी कुल सीख। और अगर नहीं समझ पाए तो अपने कुल का घात आप स्वयं करेंगे, आप कुल घातक कहलाएंगे। जिस प्रकार आपके छोटे भाई ने राम की महिमा को समझकर विभीषण ने राम की शरण को गहा गहा और अपना कल्याण किया, आप भी विभीषण की तरह राम की शरण में चले जाइए। क्यों? क्योंकि राम विरोध न उबरसी, जो राम का विरोध करते हैं वो कभी भी उबर नहीं पाते, उन्हें मुक्ति नहीं मिलती, चाहे वो विष्णु, स्वयं ब्रह्मा और महेश की शरण में ही क्यों न चले जाएं, उनकी रक्षा कोई नहीं कर पाता। जिस प्रकार आपके अनुज ने, छोटे भाई ने अपनी मान, प्रतिष्ठा, अपना कुल सब कुछ सौंप दिया राम की शरण में, आप भी उन्हीं की तरह राम की शरणागति में चले जाएं, सबका कल्याण करें। अब देखिए, यूं तो ये पंक्तियां सुंदरकांड की हैं, लेकिन जैसा कि बताया कि व्याख्या पंक्ति से नहीं होती, तो सुंदरकांड में भक्ति भाव की स्थापना है। और भक्ति भाव किस प्रकार है भाई? प्रपत्ति भाव की भक्ति, प्रपत्ति यानी समर्पण। तुलसी की भक्ति नवधा भक्ति, तुलसी की भक्ति निर्भरा भक्ति, अनपायिनी भक्ति। तुलसी एक ऐसी भक्ति की बात करते हैं जो राम पर ही निर्भर रहे, उस भक्ति पर ही निर्भर रहे, अपना सब कुछ सौंप दे, नवधा भक्ति में जिए। अर्चन, वंदन, कीर्तन, पाद सेवन, नाम जप, सुमिरन, आपने सुना होगा नवधा भक्ति का। तुलसी मानते हैं कि राम के अलावा और कोई आधार ही नहीं। आप यदि कवितावली के उत्तरकांड को भी देखेंगे तो वहां भी इसी प्रकार की भक्ति है। मति राम ही सो, रति राम ही सो, गति राम ही सो, राम ही को बलु है। तुलसी कहते हैं कि मेरे लिए राम की छवि ठीक उसी प्रकार जैसे मछली के लिए जल है, तो मेरी आंखों में यदि राम की छवि है तो जीवन का एकमात्र सहारा है। कान अगर सुने तो राम की कथा सुने, आंखें कुछ देखें तो राम की छवि देखें, क्योंकि राम से बढ़ कर के कुछ नहीं।
तुलसी कहते हैं कि राम से बढ़कर कौन और दास से छोटा कौन, और जो राम के दरबार में पढ़ लिख लिया उसके लिए अन्यत्र जगह कहाँ। तुलसी कहते हैं हो तो चाकर राम को पढ़ो लिखो दरबार, अब का तुलसी होहिंगे नर के मन सबदार। तुलसी कहते हैं शाह ही को गोत होत है गोत गुलाम को। अरे जो प्रभु का, जो ईश्वर का गोत्र है वही इस गुलाम का गोत्र है। इसलिए कवितावली में भी कहते हैं ना मेरी जाति पाती ना चहों का हूं की जाति पाती। और वही तुलसी कहते हैं सिया राम मैं सब जब जग जानी। और फिर कहते हैं तुलसी ममता राम सो समता सब संसारो। राम के प्रति इस प्रकार की जहाँ भक्ति हो, संसार में चारों ओर समत्व की स्थापना होती है। राम की शरण में गया हुआ कभी भी दूसरों को अशरण नहीं करता, दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाता। राम की भक्ति भावना में डूबा हुआ व्यक्ति दूसरे का हित नहीं कर सकता। इसलिए पंक्तियां संदेश देती हैं कि रावण जो तुम्हारा भय समाज में व्याप्त है, अगर राम की शरणागति में चले गए, राम की शरण में चले गए, तो तुम समाज के लिए मांगलिक हो जाओगे, किसी का नुकसान नहीं करोगे। क्योंकि अब तक तुम लोक मंगल के विरुद्ध रहे हो, राक्षसी वृत्तियां रही हैं। अब देखिए कितना गहन भाव है। तो आप लिख सकते हैं प्रस्तुत पंक्तियां संत तुलसीदास रचित सुंदरकांड से ली गई हैं। यह सुंदरकांड रामचरितमानस का पंचम या पांचवां सोपान है। इसमें राम की शरणागति की चर्चा की गई है और रावण की अनीति की चर्चा। लेकिन यदि रावण राम की शरण ले ले तो अत्याचार और अनीति से मुक्त हो सकता है, क्योंकि राम की जो भक्ति है, जो प्रपत्ति या प्रपन्न भाव की भक्ति से राम से जुड़ते हैं, उनके लिए पूरा संसार राममय हो जाता है। वो न केवल अपना, अपने समस्त कुल का, समस्त समाज का कल्याण चाहते हैं। इसलिए सुख और सारण समझाते हैं कि अपने कुल का क्यों अंत कर रहे हो, सबका भला चाहते हो तो राम की शरण में चले जाओ, अभी भी वक्त है। करेक्ट है दोस्तों। तो ये व्याख्या में आप देखेंगे पहला ही प्रश्न है ए बी सी, हम लोगों ने देखा। आइए देखें व्याख्या संख्या डी, यानी प्रश्न एक का डी। बुद्धि के पवमान में उड़ता हुआ असहाय जा रहा तू किस दिशा की ओर निरूपाए। लक्ष्य क्या, उद्देश्य क्या, क्या अर्थ यह नहीं ज्ञात, तो विज्ञान का श्रम व्यर्थ। ये जो पंक्तियां हैं वास्तव में कुरुक्षेत्र के छठे सर्ग से ली गई हैं।
जाहिर सी बात है, लिखा दिनकर ने। दिनकर की ये जो रचना है कुरुक्षेत्र, इसकी केंद्रीय समस्या युद्ध है, या यूं कहें युद्ध चिंता है। इसलिए जो कुरुक्षेत्र रचना है वो चिंतन प्रधान या विचार प्रधान रचना है। दो पात्रों के द्वारा, भीष्म पितामह और युधिष्ठिर के द्वारा, मानो एक ही मन के दो विभाजित मन यानी हृदय और बुद्धि आपस में टकरा रहे हैं। द्वंद्व इस बात को लेकर के है कि क्या युद्ध जरूरी है, क्या युद्ध को टाला जा सकता है, युद्ध क्यों। द्वंद्व इस बात को लेकर के है कि शांति के लिए खतरा युद्ध है और शांति की स्थापना के लिए भी युद्ध जरूरी है। अंततः ये एक निष्कर्ष भी है कि काश पृथ्वी स्नेह का साम्राज्य बन जाए, लेकिन एक तर्क भी है कि जब तक मनुज मनुज का सुख भाग नहीं सम होगा, शांत नहीं कोलाहल होगा, रण नहीं कम होगा। एक तर्क है, छीनता हो स्वत्व कोई और तू त्याग तप से काम ले, यह पाप है। पुण्य है विच्छिन्न कर देना उसे, बढ़ रहा तेरी तरफ जो हाथ है। कोई आपका सर्वस्व छीनने को आगे बढ़े और आप त्याग तप से काम ले रहे हैं तो समझिए कि ये बहुत बड़ा पाप है। तो पुण्य क्या है? उस हाथ को काट देना जो आपका सब कुछ छीनने को तैयार है। अब एक दूसरा तर्क है कि ये जो युद्ध है वह अतिशय विज्ञानवाद की उत्पत्ति है। महात्मा गांधी ने भी कहा था अतिशय विज्ञानवाद मानवघाती है। जो लोग अतिशय विज्ञानवाद से जुड़ते हैं तो विज्ञानवाद लोगों को उपभोक्तावादी बनाता है, लोगों को बाजारवादी बनाता है। अतिशय विज्ञानवाद, अतिशय यंत्रवाद, अतिशय बाजारवाद, उपभोक्तावाद अंततः एक ऐसी दशा में लोगों को ले जाता है जहां लोग अतिशय बुद्धि का प्रयोग, क्योंकि जो विज्ञान है वह बौद्धिकता का परिचायक है, अतिशय बुद्धि। अब अतिशय बुद्धिवाद या विज्ञानवाद अंततः लोगों को असहाय दशा में छोड़ देता है। पश्चिम के लोग बौद्धिकता और विज्ञानवाद के परिचायक आज देखिए भारत में शरण लेने के लिए आमादा है। उन्हें भारतीय भूमि का अध्यात्मवाद प्रिय है, क्योंकि यहाँ अतिशय विज्ञान, अतिशय बुद्धिवाद, अतिशय मारकाट, अतिशय हिंसा ये सब नहीं है। यांत्रिक जड़ता अभी भी भारत में नहीं है। हम मानवीय मूल्य के लोग हैं।
ये जो भाव है अतिशय विज्ञानवाद, वह कहीं ना कहीं व्यक्ति को एक ऐसी दिशा में ले जाता है जहां व्यक्ति अंततः निरर्थक फील करने लगता है, एब्सर्डिटी। उसे लगता है किस लिए जी रहा हूं, क्योंकि विज्ञान अभिशाप बन करके पता नहीं कब एक बम गिरे और जीवन लीला समाप्त हो जाए, क्या है पता कल हो ना हो। लोग क्षणवादी हो जाते हैं, भोगवादी हो जाते हैं। इसीलिए अतिशय विज्ञानवाद से निरर्थकता जन्म लेती है, अस्तित्ववादी प्रश्न जन्म लेते हैं, लोगों के सामने जीवन का उद्देश्य डमाडोल हो जाता है, जीवन का लक्ष्य, उद्देश्य और अर्थ निरर्थक हो जाता है। तो इन पंक्तियों के माध्यम से रचनाकार दिनकर ये संकेत देना चाहते हैं, जिस प्रकार बर्ट्रेंड रसेल ने कहा था कि विज्ञान से ही युद्ध जन्म लेता है और युद्ध मानवघाती है, महात्मा गांधी ने कहा था अतिशय विज्ञानवाद मानवघाती है। प्रकृति, मानवता और नारी तीनों का दोहन अतिशय विज्ञानवाद से। तो आप लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियाँ रामधारी सिंह दिनकर रचित कुरुक्षेत्र के छठे सर्ग से ली गई हैं। इसमें युद्ध की चिंता व्यक्त की गई है, युद्ध का कारण अतिशय विज्ञानवाद को माना गया है। ये पंक्तियाँ संकेत देती हैं कि अतिशय विज्ञानवाद, बाजारवाद, उपभोक्तावाद के कारण मानवीय मूल्य क्षरित होते हैं। अंततः मनुष्य निरर्थकता से जुड़ता है, मानवीय मूल्य की दिशा खत्म हो जाती है। ये समझा जा सकता है कि पंक्तियां आज भी प्रासंगिक हैं, क्योंकि हम आज सतत विकास की बात कर रहे हैं, अतिशय विज्ञानवाद नहीं बल्कि विज्ञान का मानवतावादी प्रयोग करना चाह रहे हैं, ताकि हम भी जिएं और आने वाली पीढ़ियां भी सुरक्षित रहें। जियो और जीने दो। अतिशय विज्ञानवाद प्रकृति का घातक है, प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग करता है और संधारणीय सतत विकास समझाता है कि प्राकृतिक संसाधन सुरक्षित रहें, कल भी सुरक्षित रहें, आने वाली पीढ़ी, भावी पीढ़ी के लिए भी उनका समुचित उपयोग शेष रहे। लिख सकते हैं? अरे हाँ या ना, हाँ या ना दोस्तों। अब देखिए, ये जो पांचवी व्याख्या है, यानी प्रश्न संख्या एक की व्याख्या संख्या ई।
यह असाध्य वीणा की व्याख्या है। असाध्य वीणा अगर आपने पढ़ी है कविता, तो जो वीणा अब तक साधी न गई हो, अज्ञेय की कविता है। इस कविता के केंद्र में अनुभावन है। अनुभावन अनुभूति के प्रति समर्पण का नाम है। अनुभूति और समर्पण के मेल को ही अनुभावन कहती है। अगर आपको कविता की एक कथा है जो याद हो, जैन बौद्धिज्म पर आधारित कथा, कि किस प्रकार प्रियंवद राजा की सभा में पहुंचता है जहां एक असाध्य वीणा जो किसी के द्वारा बजती नहीं है। वह सबसे पहले कंबल बिछाता है, उस कंबल पर वीणा को रखता है और वीणा के तारों पर माथा टेक देता है। सभा को लगता है अरे प्रियंवद क्या सोता है, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था, वीणा नहीं स्वयं अपने को शोध रहा था और सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। प्रियंवद वीणा को बजाने या साधने का अहंकार नहीं करता, प्रियंवद अपने अहंकार का समर्पण करता है और कहता है नहीं नहीं, यह वीणा मेरी गोद रखी है, रखी रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूं। वह कहता है कौन प्रियंवद दंभ कर आए इस करुवाद्य के सामने, मैं वो अहंकार नहीं कर सकता। इसलिए कहता है वो तात तरु संभाल मुझे, ओ शरण्य मुझे सहारा दे, मैं चाहता हूं तुम्हारे स्वरों या तुम्हारे दोलन की लोरी पर मैं झूमूं, मैं विस्मय होकर के अपने आप में मंत्रमुग्ध हूं। यानी ये जो अनुभावन है, इसमें प्रियंवद सबसे पहले उस भव्य वृक्ष को, वृक्ष जिस प्रकृति में पला है उस प्रकृति को, तथा उस वृक्ष से जिस वज्र कीर्ति ने वीणा बनाई है उसकी कठिन साधना को सबके प्रति स्वयं को सौंपता है। और इसीलिए कहता है, पंक्तियों पर जाइए, तू गा तू मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा। है विशाल भव्य किरीटी वृक्ष, ओ तात तरु तू आ, तू उतर बीन के तारों में। प्रकृति में संगीत है, उस संगीत का रूपांतरण वृक्ष में हुआ, वृक्ष से ही वीणा बनी है, उसकी शाखा से निश्चित तौर पर उसमें संगीत का रूपांतरण हुआ। मैं भी प्रकृति का अंग हूँ, वो संगीत मुझ में भी है, इसीलिए तू आ, तू खुद को गा, तू स्वयं को गा, तू आ, तू हो, तू सन्निधि पा, तू गा और मैं सुनना चाहता हूँ, भला मैं कैसे बजा सकता हूँ। तो आप लिख सकते हैं प्रस्तुत पंक्तियाँ अज्ञेय रचित असाध्य वीणा से ली गई हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ प्रसंग अनुभावन की प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है, जहां प्रियंवद अपना सर्वस्व सौंप देता है। अनुभावन का अर्थ ही होता है अहंकार का विलय। कोई भी कला, कोई भी सर्जना तब तक संभव नहीं होती जब तक स्वयं का विलय नहीं होता, जब तक स्वयं का समर्पण नहीं किया जा सकता, क्योंकि स्वयं को खोकर ही स्वयं को पाया जा सकता है, है ना। ये पंक्तियां आज भी उतनी ही सार्थक हैं। आपका कलेक्टर बनना, अगर आप अहंकार में हैं तो नहीं बन सकते, लेकिन अपने अहंकार का जैसे विलय करते हैं, आप जैसे ये सोच लेते हैं कि भाई मैं कौन होता हूँ आईएएस बनने वाला, बस लगा हुआ हूँ। आप अनुभूति में डूब जाइए, उसके प्रति अपने को सौंप दीजिए, सहसा वीणा झंझना उठेगी, आपकी सफलता सुनिश्चित हो जाएगी। करेक्ट है? तो दोस्तों ये प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है, इसकी पांच व्याख्याएं जो आपने देखी। अब देखिए दूसरा प्रश्न है, और दूसरे प्रश्न के भी लगभग तीन खंड हैं, ए बी सी। जो एक खंड है दूसरे प्रश्न का वो बीस नंबर का है। गोस्वामी तुलसीदास रचित कवितावली के उत्तरकांड की भाषा शैली। भाषा शैली पर जब प्रश्न आए तो समझिए शिल्प पर पूछा है, और शिल्प पर बात करने से पहले आपको भाव पक्ष पर भी बात करने की आवश्यकता पड़ती है। तो कवितावली एक ऐसी रचना है जिसमें आप देख रहे हैं कि कई प्रकार के भाव हैं। कवितावली का उत्तरकांड जो है वह कलयुग या कलयुग की समस्याओं को उद्घाटित करता है। अकाल, भूखमरी, त्रासदी, बेरोजगारी, राजनैतिक निरंकुशता जैसी कई समस्याओं पर उत्तरकांड चर्चा करता है कवितावली का, तुलसीदास की रचना है। इसलिए कई पंक्तियां इसकी महत्वपूर्ण है। खेती न किसान को, भिखारी को न भीख, बलि बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सिद्यमान सोच बस, कहीं एक एक अंशो कहाँ जाई का करी। हम लोग छोटे थे तो अक्सर घरों में एक कहानियाँ चलती थी, का खाऊं का पीऊं काले के परदेश जाऊं, है ना, क्या खाऊं क्या पीऊं और क्या बचा है जिसे लेकर के कहीं आऊं जाऊं। तुलसी उस काल की समस्या को उद्घाटित करती हैं और इसी के समानांतर इस रचना में कहीं कृष्ण की भी स्तुति करती हैं, कहीं शिव की महिमा का भी वर्णन करते हैं, कहीं गंगा की महिमा, कहीं गंगा महात्म्य की चर्चा करते हैं, कहीं प्रयागराज की महिमा बताते हैं, कहीं काशी की महिमा पर चर्चा करते हैं। और इसीलिए इस रचना को प्रबंध न कह करके, अब जब शिल्प पर बात करें तो ये रचना प्रबंध न हो करके मुक्तक है, निर्बंध काव्य है। प्रबंध की तरह सारी चीजें व्यवस्थित नहीं हैं, एक नायक राम की चर्चा नहीं है, रामचरितमानस प्रबंधात्मक है तुलसी की रचना, लेकिन इस रचना में कई नायकों की चर्चा है। कृष्ण भी हैं उत्तरकांड में, उनकी भी चर्चा, शिव की भी चर्चा, राम की भक्ति की भी चर्चा, कलयुग का वर्णन। रामचरितमानस में जिस प्रकार सर्गों का संतुलित विभाजन है, कवितावली में सर्गों का संतुलित विभाजन नहीं है। उत्तरकांड सबसे बड़ा है और कुछ कांड तो ऐसे हैं जैसे किष्किंधा कांड वगैरह, इसमें मात्र एक एक दो दो पद हैं। तो एक तो सर्ग असंतुलित है, कथा एक ही नायक से नहीं जुड़ी है, इसलिए प्रबंध ना होकर मुक्तक शैली की रचना है, इसका शिल्प प्रबंधात्मक नहीं। शुक्ल जी कहते हैं कि प्रबंधात्मक रचना ही लोक मांगलिक रचना हो सकती है, लेकिन तुलसी की ये रचना मुक्तक शैली की होकर भी लोक मांगलिक है। और दूसरी बात कि जब इसकी भाषा पर आप बात करें तो ये भाषा ब्रज भाषा है, ये भाषा ब्रज भाषा है, इसमें कवित छप्पे जैसे कई छंदों का प्रयोग है। रामचरितमानस में आप देखेंगे दोहा और चौपाई है जो कड़वक शैली है, दो अलग अलग छंदों का मिश्रण। लेकिन ये जो कवितावली है इसमें एक तो कवित छंद है, ऊपर से छप्य वगैरह का प्रयोग है, और फिर भी कड़वक शैली नहीं है क्योंकि इसमें छंदों का मिश्रण नहीं है, अलग अलग उनकी स्वतंत्र चर्चा है। करेक्ट है। फिर बात करें कि तुलसीदास ने इसमें न केवल तत्समनिष्ठ शब्दों का प्रयोग किया, तद्भव देशज विदेशज शब्दों का भी प्रयोग किया। तुलसी कथानक रूढ़ियों का प्रयोग करती हैं, तुलसी कई काव्य रूढ़ियों का भी प्रयोग करते हैं। कथानक रूढ़ी कहते हैं जिसमें मानव पात्र के साथ मानवेतर पात्र हों, यानी जैसे बानर, भालू, सूक, सारिका, परी, अय्यार। करेक्ट है, कर ले जाएंगे दोस्तों। दूसरे का जो बी प्रश्न है, यानी प्रश्न संख्या दो का बी, जायसी के पद्मावत के सिंघल द्वीप खंड की भावभूमि। अब देखिए बड़ा सीधा प्रश्न है, थोड़ा भटकाने वाला है। सिंघल की भावभूमि कहने का अर्थ ही है कि सिंघल की भावभूमि में तीन चीजें हैं। एक पद्मिनी, पद्मिनी का बचपन, यानी नारी स्वतंत्रता। जिस समाज में पुत्रों की कामना पाली जाती हो, उस सामंती समाज में बच्चियों का जन्मोत्सव मनाया जा रहा हो। इसलिए कहा गया कि भक्ति काल के सभी रचनाकारों ने एक काल्पनिक समाज की कामना की, यूटोपिया पर आधारित समाज की कल्पना, कल्पना की। जायसी ने जिस सिंघल द्वीप को रखा सामंती समाज के समानांतर, वहां नारी का जन्मोत्सव है, पद्मिनी के जन्मोत्सव को मनाने की प्रक्रिया है। दूसरी बात है भावभूमि में कि पद्मिनी के प्रति रत्नसेन का प्रेम, और इस प्रेम को लेकर के ही मुख्य जो भाव है वो कह सकते हैं जायसी की प्रेम अभिव्यंजना, जायसी की प्रेम अभिव्यंजना। अब वो प्रेम अभिव्यंजना कैसी है? तो जायसी कहते हैं कि बाकी कवियों ने आंखों से बहने वाली आंसू धारा से, अश्रु धारा से अपनी कविता लिखी है, मैंने तो लहू धारा से कविता लिखी है। जायसी कहते कोई भी भाषा हो, तुर्की, अरबी, हिंदवी, यदि उस भाषा में प्रेम है, सबे सराहे जाही, तो वह भाषा जो प्रेम की चर्चा करे वो सराहनीय है। जायसी ठेठ अवधी में प्रेम की अभिव्यंजना करती हैं, लेकिन ये प्रेम अभिव्यंजना अलौकिक प्रेम की चर्चा करके भी लौकिक धरातल पर सर्वोपरि उतरता। इसलिए शुक्ल जी कहते हैं इसका लौकिक पक्ष सर्वोपरि है। जायसी प्रेम अभिव्यंजना में दो समानांतर तुलनात्मक बिंदु रखते हैं। कहते हैं कि प्रेम में एक तरफ रत्नसेन है जो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ करके भिखारी बन जाता है, तोरे कारण प्रेम पियारी राज छाड़ी भयउँ भिखारी। प्रेम में सब कुछ त्याग करके ही प्रेम को पाया जा सकता है। जैसे घनानंद चर्चा करते हैं या उस दौर के रीति मुक्त के कवि अपनी बात कहते हैं, तुम कौन धौपाटी पढ़े हो लला मन ले हूँ पै दे हूँ छटाक नहीं, क्यों अति सूधो स्नेह को मारग है। या यह प्रेम का पंथ कराल महातलवार की धार पे धावनो है। तो जायसी भी कहती हैं कि प्रेम वही पा सकता है, सुना जो प्रेम पीर पा भागावा, प्रेम की पीड़ा को समझने वाला, प्रेम की पीड़ा को झेलने वाला ही प्रेम के मर्म को समझ सकता है। रत्नसेन प्रेम में भिखारी हो जाता है, राजपाट त्याग देता है और उसे मिलती है पद्मिनी। दूसरी तरफ अलाउद्दीन खिलजी है जो तलवार के दम पर शक्ति के अहंकार में चूर होकर पद्मिनी का प्रेम हासिल करना चाहता है और उसे मुट्ठी भर राख मिलती है। अब बात को समझिए, सिंघल द्वीप खंड पर चूंकि प्रश्न पूछा हुआ है तो सिंघल द्वीप में वियोग से प्रक्रिया शुरू होती है लेकिन संयोग में खत्म होता है प्रेम। रत्नसेन वियोग में योगी बन जाता है लेकिन दोनों मिल करके लौटते हैं, इसलिए प्रेम संयोग के धरातल पर सिंघल द्वीप में खत्म होता है और अंत में फिर चित्तौड़ लौट करके दोनों रानियों का जौहर। लेकिन सिंघल द्वीप में प्रेम संयोग में खत्म होता है। एक बहुत बड़ी बात कि सिंघल द्वीप की जब भावभूमि की आप चर्चा करें तो ये बताएं कि यहाँ ईश्वर, देवता, कथानक रूढ़ियों का प्रयोग है, कड़वक शैली का प्रयोग है, ठेठ अवधि का प्रयोग है और जायसी का जो प्रेम संबंधी दृष्टिकोण है वो सिंघल द्वीप में भी उजागर होता है। लोगों ने कहा कि इसमें जो प्रेम है वो मसनवी शैली का प्रेम है। जरा बात को समझिएगा, प्रेम मसनवी शैली का प्रेम है, लेकिन गौर किया जाए तो ये भारतीय शैली का प्रेम है। विवाह पूर्व प्रेम और फिर विवाह में उसकी परिणति देखा जाना। तो ये प्रश्न है सिंघल द्वीप खंड की भावभूमि, एक नारी की मनोदशा, एक नारी की सामाजिक हैसियत, उस नारी से प्रेम, पुरुष अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है, नारी इतनी विश्रृंखलित नहीं है, पद्मिनी बेहोश नहीं होती लेकिन रत्नसेन बेहोश होने लगता है। और फिर इसी सिंघल द्वीप में सुआ यानी हीरामन तोता की भी चर्चा करें जो कथानक रूढ़ी का एक अंग है। और फिर बताएं कि हालांकि ये लौकिक प्रेम सूफी दर्शन में अलौकिक प्रेम की भी चर्चा करता है, इश्क हबीबी से इश्क हकीकी। कुछ बात समझ में आ रही है दोस्तों? दूसरे प्रश्न का जो सी है वो है भारत भारती में, देखिए कितना सीधा प्रश्न है, दो बार पढ़िएगा। भारत भारती में वर्तमान की त्रासदी यानी वर्तमान की दुर्दशा, वैभवपूर्ण भव्य विरासत यानी अतीत की समृद्धि एवं उन्नत भविष्य की कामना यानी जो भविष्य है उसकी सुंदर कल्पना की चर्चा की गई है। ये प्रश्न है।
भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की रचना है। मैथिली शरण गुप्त द्विवेदी युग के रचनाकार हैं और द्विवेदी युग की केंद्रीय चेतना नवजागरण परक चेतना है। नवजागरण परक चेतना दो अर्थों में बहुत ही कारगर रही है। एक, वर्तमान की दुर्दशा या वर्तमान की त्रासदी को समझने के लिए जरूरी है। दूसरा, अतीत और वर्तमान पर तुलना के लिए जरूरी है। यानी आप ये कह सकते हैं कि एक तरफ ये चेतना ये मानती है कि हमारा अतीत सुंदर रहा है, हमारा अतीत स्वर्णिम रहा है, और वर्तमान जो है वो पराधीनता का शिकार। क्योंकि द्विवेदी युग को अगर आप देखें तो द्विवेदी युग 1900 से 1920 की काल सीमा है, करेक्ट है। हम गुलाम थे। अब यदि हमारा अतीत स्वर्णिम था, श्लाघ्य था, प्रशंसनीय था, निर्दोष था, तो हम क्यों ना उससे प्रेरणा लें। इसी प्रेरणा को नवजागरण या पुनरुत्थानवाद कहते हैं, इसे ही सांस्कृतिक जागरण कहते हैं। इसके लिए क्या जरूरी है? यदि हमारा अतीत सुंदर है तो हम उससे प्रेरणा लें, वर्तमान को भी सुंदर बनाएं। और जिसका वर्तमान संगठित हो, जिसका वर्तमान सुंदर हो, उसका भविष्य अपने आप सुंदर होगा। इसलिए इस कविता की, भारत भारती की ये जो रचना है भारत भारती, इसकी केंद्रीय पंक्ति है, हम कौन थे अतीत, क्या हो गए वर्तमान, और क्या होंगे अभी भविष्य, आओ मिलकर विचारें ये समस्याएं सभी। इसलिए भारत भारती में तीन खंड हैं, अतीत खंड, वर्तमान खंड, भविष्यत खंड। अतीत खंड में भारत के वैभवपूर्ण विरासत या स्वर्णिम अतीत की चर्चा की गई है कि आर्य संस्कृति कितनी सुंदर रही है। यह पुण्य भूमि प्रसिद्ध है जिसके निवासी आर्य हैं, विद्या कला कौशल्य में जो सबके प्रथम आचार्य हैं। मैथिली शरण गुप्त कहते हैं वे आर्य ही थे जो अपने लिए कभी जीते न थे, वो स्वार्थरत मोह की मदिरा कभी पीते न थे। हम कितने निष्कपट थे, हम कितने परमार्थी लोग थे, परहित को जानते थे, मानवीय मूल्यों से भरे थे, दूसरों की सेवा जानते थे। एक पक्षी की रक्षा तक के लिए हम जांघे का मांस तक दे देना चाहते थे, हम अस्थियों का, अपनी हड्डियों का दान तक कर देना चाहते थे। हम राजपाट छोड़ करके चांडाल बन लेने में भी कुशल समझते थे।
जहां राजा राम, राजा हरिश्चंद्र की परंपरा थी। और उसी भारतीय समाज का जिसका अतीत इतना सुंदर था, इतना सुंदर था, हाँ, वृद्ध भारत ही दुनिया का सिरमौर है, इससे पुरातन देश क्या जहां में कोई और है। और वर्तमान में यानी उस समय 1900 से 1920 जब हम गुलाम हुए तो गुप्त जी को संतोष करना पड़ा ये कह के कि उन्नति और अवनति प्रकृति का नियम एक अखंड है, जो चढ़ता पहले व्योम वही गिरता मारतंड है। कहते हैं ये तो प्रक्रिया है, उत्थान पतन, घबराइए नहीं। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, राम नरेश त्रिपाठी जैसे लोगों ने, नाथूराम शर्मा शंकर जैसे लोगों ने कहा, देशभक्त वीरों मरने से नेक नहीं डरना होगा, प्राणों का बलिदान देश की वेदी पर करना होगा। सब द्विवेदी युग के रचनाकार हैं। त्रिपाठी जी कहते हैं, पराधीन रहकर हम अपना सुख शोक नहीं कह सकते, यह अपमान जगत में केवल पशु ही सह सकते हैं। अब समझिए कि गुप्त जी कहते हैं कि जहां हमारा इतना सुंदर अतीत, वहां वर्तमान जो कोकिला नंदन विपिन में प्रेम से गाती रही, दावागिनी दग्धारण्य में रोने चली अब वही। हम कभी सोने की चिड़िया थे, आज उस सोने की चिड़िया के पंख उजड़ गए हैं। तो वर्तमान में त्रासदी और भविष्य को इस रचना में उद्बोधनात्मक खंड कहा गया, ताकि हम जाग सकें, हम प्रबोधित हो सकें, हम फिर से जागें, एक सुंदर सुनहरा भविष्य हम देख सकें, एक समृद्ध साहित्य हो, उस समाज की कला हो, वहाँ समृद्धि हो, वहाँ सभी वर्णों में मानवीय मूल्य भरे हों। जैसे गांधी एक स्वप्नशील भारत की कल्पना करते थे, सपनों का गांव, सपनों का भारत, राम राज्य का भारत, वैसे ही यह रचना भी भविष्य में राम राज्य की कामना करती। तो ये है प्रश्न संख्या दो का सी, ए बीस नंबर का, बी और सी पंद्रह पंद्रह। देखिए कितना सीधा है, मुझे नहीं लगता कि आप इसे नहीं कर पाएंगे। दोस्तों जो प्रश्न संख्या तीन है उसका ए, जयशंकर प्रसाद की कामायनी में महाकाव्यात महाकाव्यात्मकता का क्या अर्थ है? अगर कामायनी को हम महाकाव्य कहें तो उसमें जरूरी है कि उदात्त कथानक हो, उदात्त नायक हो, श्रेष्ठ नायक हो, उदात्त चरित्र हो, लोक मंगल का उद्देश्य हो और विशिष्ट भाषा हो। देखिए, ये रचना जो है वो पारंपरिक महाकाव्य नहीं है। पारंपरिक महाकाव्यों में दो चीजें अलग होती हैं। जब हम पारंपरिक महाकाव्य की बात करते हैं तो पारंपरिक महाकाव्यों में लगभग सात या आठ सर्ग होते हैं। पारंपरिक महाकाव्य में एक दूसरी चीज होती है कि रचना के आरंभ में मंगलाचरण होता है। कामायनी की बात करें तो इसमें पंद्रह सर्ग है, इसीलिए ये प्रयोगात्मक महाकाव्य है। और रचना के आरंभ में कोई मंगलाचरण या ईश्वर की वंदना नहीं है। एक तीसरी बात कि महाकाव्य का जो नायक होता है वह धीरोदात्त होता है, एकदम पराक्रमी होता है, धैर्यवान होता है, अपार बलशाली होता है, कुलीन होता है। लेकिन जब हम कामायनी के नायक मनु की बात करते हैं तो मनु पलायनवादी हैं, कभी भोग की ओर बढ़ते हैं, कभी वैराग्य की ओर, है ना। लेकिन जैसे ही आप इस बात की चर्चा करते हैं कि इस रचना में शैवाद्वैत दर्शन है, कश्मीरी शैववाद है, है ना। इस रचना का जो दर्शन है वो आनंदवाद है, समरसतावाद है, कामाध्यात्मवाद। और इसकी व्याख्या आप तभी कर सकते हैं जहां व्यक्ति पाशव से शांभव दशा में पहुंचता है। तो कह सकते हैं कि मनु आरंभ में पशु की दशा में है, लेकिन अंत में समरसता या आनंदवाद की ओर प्रवृत्त होते हैं। उन्हें श्रद्धा कैलाश पर्वत की यात्रा कराती है, मानसरोवर की यात्रा कराती है, जहाँ इच्छा क्रिया ज्ञान का रहस्य समझ पाते हैं, जहाँ समरसता को समझ पाते हैं, काम और भोग के संतुलन को समझ पाते हैं, कर्म और भोग को जीवन की प्रक्रिया के रूप में देख पाते हैं, जीवन दर्शन और रहस्य को समझ पाते हैं। तो बेशक इस रचना के का नायक मनु आरंभ में पलायन वृत्ति के शिकार हैं, लेकिन अंततः समरसता और आनंदवाद से जुड़ते हैं, यानी उदात्त नायक ठहरते हैं। इस रचना की जो कथा है वह पारंपरिक महाकाव्य की तरह नहीं है, इसकी कथा रूपक कथा है। कैसी कथा है? रूपक कथा है। रूपक कथा को एलिगरी या द्वयर्थक कथा कहते हैं। एक तरफ कामायनी की कथा मनु और श्रद्धा के सहयोग से या संसर्ग से मानव संस्कृति के विकास को या मानव सृष्टि के विकास को दर्शाती है और दूसरी तरफ मनुष्य के मनोवैज्ञानिक विकास को दर्शाती है। तो यहाँ भी प्रयोग है। अन्य पात्रों की जब आप चरित्र चित्रण की बात करें तो बताएं कि श्रद्धा भी है, ईड़ा भी है, ये भी प्रतीकात्मक है। श्रद्धा हृदय का रागात्मिका वृत्ति है और ईड़ा बुद्धि का व्यवसायित्मिका वृत्ति है, मनु मन के परिचायक है। लेकिन अन्य महाकाव्यों की तरह कामायनी में लोकमंगल है। आनंदवाद, समरसतावाद लोकमंगल का ही भाव है। कामायनी की सबसे बड़ी समस्या विषमता है और इसीलिए कामायनी में विषमता की पीड़ा से स्पंदित हो रहा विश्व महान। और ये कैसे खत्म होगी विषमता? काम मंगल से, है ना। काम मंगल से या मंडित श्रेय सर्ग इच्छा का है परिणाम। कर्म मंगल से मंडित सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर तुम उसको असफल बनाते हो यह भवधाम। ये कैसे विषमता खत्म होगी? एक तुम और यह विस्तृत भूखंड, कर्म का भोग, भोग का कर्म, यही जड़ का चेतन आनंद। जहां विषमता खत्म हो जाए वहां समरसता आएगी, वही लोकमंगल है। इसलिए कामायनी के भाव में देखिए, औरों को हंसते देखो मनु, हंसो और सुख पाओ, अपने सुख को विस्तृत कर लो, सारे जग को सुखी बनाओ। संपूर्ण जगत को सुखी देखने की प्रक्रिया, सर्वे भवन्तु सुखिनः। इसकी भाषा तत्समनिष्ठ है, छायावादी संस्कार से युक्त है। आप महाकाव्यात्मक रचना की उपमा तो इसे देते हैं, लेकिन अगर इसके छंदों पे बात करें तो इसके छंद भी मुक्त छंद शैली के हैं। तो ये है कामायनी का महाकाव्यात्मत्व। महाकाव्यात्मकता का अर्थ ही होता है शिल्प पर चर्चा करना। दोस्तों, तीसरा का जो बी प्रश्न है, भ्रमर गीत सार के आधार पर सूरदास की काव्य चेतना और कवित्व यानी मूल संवेदना और शिल्प दोनों पर चर्चा। कवित्व सूरदास के विषय में याद रखिए, सूरदास भाव और कला दोनों के सशक्त रचनाकार थे। सूरदास जी अनुभूति और अभिव्यक्ति दोनों के कुशल रचनाकार थे।
सूरदास जी प्रस्तुत विधान के जितने अच्छे रचनाकार, अप्रस्तुत विधान के भी। सूरदास ने भ्रमर गीत सार में जो प्रकरण चुना वो सामंती समाज की जड़ता को तोड़ने के लिए था। नारी पर हो रहे अत्याचार को या नारी की यातना को उद्घाटित करने वाला प्रसंग है, पुरुषों की मनमानी को उद्घाटित करने वाला प्रसंग, निर्गुण और सगुण के ऐतिहासिक विवाद को उभारने वाला प्रसंग है, निर्गुण पर सगुण की जीत दर्शाने वाला प्रसंग है, ज्ञान और प्रेम के द्वंद्व को उद्घाटित करने वाली रचना है तथा प्रेम को ज्ञान पर वरीयता देने वाली रचना है। ये रचना मानती है कि जीवन जीवन के लिए है, जीवन का आधार प्रेम है। ज्ञान कहता है कि जीवन नश्वर है, संसार मिथ्या है, जबकि वास्तविकता यह है कि जीवन और संसार का अटूट संबंध है और उस संबंध का आधार प्रेम है। इसलिए सूरदास जी कहते हैं, प्रेम प्रेम ते होई, प्रेम प्रेम ते पई है, प्रेम बंध्यो संसारा, प्रेम परमारथ लई है। सूरदास जी का तर्क है कि जिस ज्ञान से जीवन और ईश्वर को जाना नहीं जा सकता, वहीं प्रेम के द्वारा जीवन और ईश्वर को सहज ही जाना जा सकता है, जिया जा सकता है। गोपियां ज्ञानी नहीं हैं, अनपढ़ हैं, निरक्षर हैं, और उनके प्रेम के आगे उद्धव के ज्ञान का गुरुडम हार जाता है। इसलिए उद्धव कहते हैं, गयो कहाँ निर्गुण, निर्गुण कही बेको, भयो सगुन को चेरो। मैं तो निर्गुण के ज्ञान योग का संदेश लेकर के गया था और गोपियों ने मुझे प्रेम का सगुण का चेला बना दिया। कहते हैं अब अति पंगु भयो मन मेरो। सूरदास मानते थे कि जो ज्ञान और अहंकार में डूबा हुआ मन है वो लूल्हा लंगड़ा है, लेकिन प्रेम में जो डूबा हुआ सहज मन है उसके आगे पूरी दुनिया झुकी हुई है। प्रेम के महासागर कृष्ण तक झुके हुए, इसलिए कहते हैं उधो मोहि ब्रज बिसरत नहीं। सूरदास ने दिखाया इस रचना के माध्यम से कि जो प्रेम है वह जीवन का न केवल आधार है, बल्कि प्रेम सामाजिक समस्याओं का समाधान है। समाज में अलगाववाद, आतंकवाद, नक्सलवाद, आज हम इन समस्याओं को देख रहे हैं। इनका कारण क्या है? प्रेम की कमी। जहां प्रेम है वहां ये समस्याएं अपने खत्म हो जाती हैं। यानी सूरदास की इस कविता में एक दबी गूंज है विश्व मानवता की।
अब अगर बात करें हम लोग कि सूरदास के अन्य जो मूल भाव या मूल संवेदना, तो आप कह सकते हैं कि सामान्यता पर बल देती हैं, विशिष्टता नहीं। सूरदास के जो कृष्ण हैं वो मोर मुकुटधारी माखन चोर चरवाहा कृष्ण है, ना कि द्वारिका और मथुरा के राजा कृष्ण है। सूरदास ने शहरी संस्कृति की जगह ग्रामीण संस्कृति को महत्व दिया, इसलिए शहर मथुरा को कोसते हैं। गोपियां कहती हैं वाह मथुरा काजर की कोठरी, वो मथुरा शहर काजल की कोठरी है। तो जिस प्रकार सूरदास का भाव सशक्त है, उनका कवित्व भी सशक्त है। किस प्रकार? सूरदास जी अपनी इस कविता में बिंबों और प्रतीकों का सहारा लेती हैं। ज्ञान और प्रेम की चर्चा के लिए कई प्रतीक रखती हैं। कहीं मीठा गुड़, कहीं मीठा फल, कहीं कड़वी ककड़ी ज्ञान के लिए, कहीं भूसा, कहीं मुल्ली का पत्ता ज्ञान के लिए, वहीं प्रेम के लिए कहीं मोती कहते हैं, कहीं सोना कहते हैं, कहीं मुक्ताहल यानी मोती, कहीं मीठा फल कहते हैं, कहीं दाख अंगूर कहते हैं। अलंकारों का बड़ा सधा हुआ प्रयोग करते हैं सूरदास जी। भाषा तो ब्रज भाषा ही है और रचना की शैली बेशक मुक्तक है, लेकिन प्रगीत मुक्तक शैली है। कई प्रकार के संगीत का प्रयोग करते हैं। आठों राग और चौंसठ रागिनियों का प्रयोग इस रचना में करते हैं, इसलिए संगीतात्मक रचना है, प्रगीत मुक्तक शैली की रचना है। और तब सूरदास जी कहते हैं कि सूरदास जी, आचार्य शुक्ल कहते हैं कि सूरदास जी ने शिल्प के स्तर पर भी भाव प्रेरित वचन वक्रता का प्रयोग किया है। ये रचना एक तरफ आप कह सकते हैं कि जो विरह श्रृंगार या विप्रलंभ श्रृंगार है उसमें भी श्रेष्ठ रचना है, और उपालंभ काव्य, उपालंभ यानी किसी को माध्यम बनाकर उलाहना देना, उस श्रेणी में भी सबसे शीर्ष रचना है। और कहते हैं आचार्य शुक्ल सूरदास के विषय में कि सूरदास की भाव प्रेरित वचन वक्रता देखने लायक है। उनकी गोपियों में जितनी सहृदयता और भावुकता है उतनी ही मात्रा में वचन वक्रता और वाग विदग्धता है। और इतनी बड़ी बात कह दी शुक्ल जी ने कि इस बंद आंखों वाले सूरदास ने श्रृंगार और वात्सल्य का कोना कोना झांक लिया। अन्य कवियों की रचनाएं इनका जूठन प्रतीत होती हैं। अब सोचिए, अगर अन्य कवियों की रचनाएं इनका जूठन, तो इसका मतलब है कि काव्य चेतना और कवित्व दोनों में ये शीर्ष रचनाकार है, सशक्त। यही प्रश्न पूछा है, है ना दोस्तों।
अब जरा इसका सी प्रश्न तीसरे का देखें, कुकुरमुत्ता की प्रगतिशील चेतना। कितना सिंपल सीधा सा प्रश्न है। कुकुरमुत्ता की प्रगतिशील चेतना, कुछ लोगों ने कहा कुकुरमुत्ता मार्क्सवादी रचना है। खबरदार बिल्कुल मत लिखिएगा। मार्क्सवादी आलोचक रामविलास शर्मा कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ये रचना मार्क्सवादी नहीं, मार्क्सवाद पर प्रहार करने वाली रचना है। मार्क्सवादी आलोचक रामविलास शर्मा कहते हैं कि कुकुरमुत्ता की जो तर्क योजना है वो आज के शहरी आवारा टटपूंजीय अराजकतावादियों की तर्क योजना है, जो क्रांति और वर्ग चेतना का रास्ता छोड़ करके समाज को तोड़ने और अराजकतावाद फैलाने का काम करते हैं। कितनी बड़ी बात रामविलास शर्मा जी ने कह दी। कुकुरमुत्ता सर्वहारा नहीं है। इस रचना में एक तरफ कुकुरमुत्ता है, एक तरफ गुलाब है। कुकुरमुत्ता सर्वहारा नहीं बल्कि तो लुच्चा सर्वहारा है। ये बड़बोलेपन का शिकार है, संसार की सभी चीजों की उत्पत्ति अपने से मानता है। अगर ये सर्वहारा होता तो सर्वहारा का पक्षधर होता, ये कभी बड़बोला नहीं होता, सहानुभूतिशील होता, उदार होता, इसकी जो भाषा होती वो संयमित होती। लेकिन ये तो मुंहफट है, अश्लील है, अभद्र है, इसलिए इसकी भाषा में गाली गलौज है। कहता अबे सुनबे गुलाब, भूल मत पाई जो तूने खुशबू रंगोवाब, खून चूसा खाद का तूने असिस्ट, डाल पर इतराता है कैपिटलिस्ट। ये एकदम अभद्र है, इसीलिए गाली गलौज करना शुरू करता है। कहता है रोज पड़ता रहा पानी, तू हरामी खानदानी। किसको? गुलाब को। निराला ने कहा कि ऐसे लोग, ऐसे मार्क्सवादी, विदेशी समाज से आई ऐसी विचारधारा, आए ऐसे दर्शन भारत के लिए उचित नहीं है। ऐसे दर्शनों को तो खा पी के हजम कर लेना बेहतर है। निराला कहते हैं, निराला रचनाकार हैं कुकुरमुत्ता के, कहते हैं कहीं का रोड़ा कहीं का पत्थर टी एस इलियट ने जैसे दे मारा। कहते हैं फ्रायड और लिटन, फैलेसी और फलसफा, जरूरत हो और हो रफा दफा। कहते हैं जैसे कलम लेते रोके नहीं रुकता प्रगतिशील के जोश का पारा, और पढ़ने वाले ने जिगर पर हाथ रखकर कहा लिख दिया जहां सारा। निराला ने माना कि मार्क्सवाद और फ्रायडवाद, मार्क्सवाद से हिंदी साहित्य में प्रगतिवादी साहित्य और फ्रायडवाद से हिंदी साहित्य में प्रयोगवादी साहित्य।
निराला व्यंग करते हैं कि जो विचारधारा बाहर से आई और हमारे समाज को तोड़ने और बांटने का काम कर रही है, उसका तो कबाब बना के खा जाओ। ऐसी विचारधारा को तेल में फ्राई कीजिए और खा जाइए। इसीलिए कुकुरमुत्ता को अंत में निराला ने कलिया कबाब बनवा दिया। अब जरा सोचिए, अगर कुकुरमुत्ता गरीब होता, सर्वहारा, तो निराला माली की बेटी और माली की पत्नी मोना बंगालिन के हाथों, यानी एक गरीब को एक गरीब के हाथों निराला कभी नहीं मरवाते। इसलिए ये रचना मार्क्सवादी नहीं है, मार्क्सवाद पर प्रहार है। ये रचना प्रगतिशील है, मानवतावादी। कैसे प्रगतिशीलता या मानवतावाद? तुलसी में भी प्रगतिशीलता है, कबीर में भी है। ये समाज को नहीं बांटते। तुलसी कहते हैं सिया राम मैं सब जग जानी, कबीर कहते हैं एक बूंद ते विश्व रच्यो है। और निराला की ये रचना भी अद्वैत की भूमि से चालित है, ना कि मार्क्सवादी दर्शन से। और इसका प्रमाण ये है कि इस रचना में एक तरफ आप देखेंगे नवाब की बेटी बहार है, रईस जाति, और दूसरी तरफ माली की बेटी गोली। अमीर और गरीब दोनों की मैत्री दर्शाते हैं निराला, जो प्रमाण है कि मानवतावाद या प्रगतिशील चेतना भेद करने वाली नहीं है, दिलों को दिलों से जोड़ने वाली है। जिस प्रकार आचार्य शुक्ल जायसी के विषय में कहते हैं कि जायसी जैसे सूफियों के आने से हिंदू मुसलमानों के दिल भेद से अभेद की ओर हो चले, वैसे ही निराला की ये रचना अमीर और गरीब के भेद को खत्म करती है। मानवतावादी ग्राउंड पे लिखी गई रचना है। इसकी प्रगतिशीलता नफरत को खत्म करती है, अमीर गरीब की मैत्री स्थापित करती है, और जो समाज को तोड़ते हैं कुकुरमुत्ता टाइप के लोग, लुम्पेन प्रोलेटेरिएट लुच्चा सर्वहारा बन करके समाज को तहस नहस करते हैं, उन्हें मुंह तोड़ जवाब देती है। भाग एक में पूरी तरह हास्य व्यंग है। जब भाग दो को आप ढंग से पढ़िएगा तो समझ पाइएगा कि निराला ने गरीबों का उपहास नहीं किया या पूंजीपतियों का उपहास नहीं किया या गुलाब को पूंजीपति नहीं माना। कहा गुलाब तो संस्कृति है, अमीर और गरीब दोनों को सांस्कृतिक भावना की आवश्यकता है। राम वृक्ष बेनीपुरी एक निबंध लिखते हैं गेहूं और गुलाब। कहते हैं गेहूं पशु और मनुष्य दोनों की आवश्यकता है, लेकिन गुलाब सिर्फ मनुष्य को चाहिए। गेहूं खा करके मनुष्य जी सकता है, उसका भौतिक विकास हो सकता है, लेकिन सांस्कृतिक विकास के लिए गुलाब जरूरी है। तो सच्चे लोग सच्चे मानवतावादी लोग, प्रगतिशील लोग गुलाब की भी कदर करते हैं। ये रचना है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इसको आप खूब बढ़िया समझ करके लिख पाए होंगे। नहीं लिख पाए होंगे, पूरी क्लास करते जाइए, एक एक बात समझते जाइए, जहाँ ना समझ में आए बताते जाइए। आइए अब चौथे प्रश्न पर विचार करें। चौथा प्रश्न है, बिहारी की कविता श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंच पाती। इस कथन की सार्थकता पर प्रकाश डालिए। आचार्य शुक्ल बिहारी को श्रृंगार का प्रगल्भ रचनाकार तो मानते हैं, लेकिन ये कहते हैं कि बिहारी की कविता से उन्हें संतोष तो हो सकता है जो हाथी दांत के छोटे टुकड़े पर महीन बेल बूटे देखकर घंटों वाह वाह करते हैं। बिहारी की कविता से उन्हें संतोष नहीं हो सकता जो हृदय के अंतःस्थल पर मार्मिक प्रभाव चाहते हैं। यानी बिहारी की जो कविता है उसमें प्रेम की उच्च भूमि नहीं है, प्रेम अनुभूति का वहाँ विषय नहीं है, वहाँ प्रेम प्रदर्शन है, प्रेम दिखावा है, सामंती दरबारी प्रेम है। आप कह सकते हैं कि यह प्रेम अभिजात मूलक दरबारी परिवेश का प्रेम है। इसीलिए शुक्ल जी कहते हैं बिहारी का प्रेम चौगान का खेल है। नायक और नायिका दोनों इस प्रेम में धूर्तता, छल और चतुराई का प्रयोग करते हैं। ये प्रेम जो है वो मांसल है, ये प्रेम जो है वो दैहिक है, ये प्रेम जो है स्थूल है, कुछ हद तक ये प्रेम वासनात्मक है। दैहिक प्रेम, शारीरिक प्रेम, शरीर के घर्षण से जुड़ा प्रेम। शुक्ल जी लिखते हैं कि ये, ये जो प्रेम है वो दैहिक घर्षण से शुरू होकर या रूप की प्यास, रूप तृषा से शुरू होकर काम तृप्ति में ही समाधान ढूंढता है। ये प्रेम क्षणिक है, लेकिन दूसरी तरफ जो प्रेम भावना से जुड़ जाए, जो हृदय से जुड़ जाए, उसे सूक्ष्म प्रेम कहते हैं। यही परिपक्व प्रेम है, इसे ही प्रेम की उच्च भूमि कहते हैं, जो रीतिकाल के रीति मुक्त कवियों ने प्रयोग किया, या जायसी का जो प्रेम है, या भक्ति काल में जो वियोगात्मक प्रेम है। चूंकि बिहारी दरबारी रचनाकार हैं, इसलिए दरबारी रचना प्रदर्शन प्रिय है। दरबारी कविताएं जो हैं वो अभिसारिका बन के दरबार में प्रस्तुत होती हैं शासकों सामंतों के मनोरंजन के लिए, इसलिए इस प्रेम में भावना की कोई जगह नहीं।
शरीर ही प्रबल है। और तब आप बिहारी की कविता में देखेंगे कि भंगिमाएं हैं, उन भंगिमाओं में संभोग सूचक भंगिमाएं भी हैं। नायक नायिका को रिझाने के लिए और नायिका नायक को रिझाने के लिए शरीर के एक एक अंग को दिखा देने पर तुले हुए हैं। नायिका देख करके भी जानबूझ करके अनजान बन जाती है, देखियो अनदेखियो कियो अंग अंग सबे दिखाए। नायिका अपनी लज्जा को मिटाने के लिए शराब का प्रयोग करती है ताकि संभोग का खुल करके स्वच्छंद रूप में लाभ लिया जा सके, इसलिए वहां शराब का, मदिरा का प्रयोग है। हबकी हबकी बोलत बचन, बलकी बलकी बोलत बचन, हबकी हबकी लपटाती, हंसी हंसी हेरत नवलतीय, मद के मद उमदाती। इसलिए आलोचकों ने कहा कि ये जो प्रेम है वो सिर्फ सामंती दरबारी जरूरतों का प्रेम है, इसका आम जनमानस से कोई लेना देना नहीं। और कहीं ना कहीं इस प्रेम में लोक तत्वों की, लोक चेतना की उपेक्षा हुई है। तो ये प्रश्न है, बिहारी की कविता श्रृंगारी है, बिहारी श्रृंगार के प्रगल्भ रचनाकार हैं। आप कह सकते हैं उनकी कविता में गागर में सागर शैली है। बिहारी जैसा रचनाकार तत्कालीन यूरोप में भी कोई नहीं हुआ, जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा। लेकिन ये प्रेम की उच्च भूमि पर पहुंचने वाली श्रृंगारी कविता नहीं है। दोस्तों, अब इसके ठीक बाद आइए विचार करते हैं हम लोग प्रश्न संख्या चार के बी पर। देखिए तो कितना सीधा प्रश्न है असाध्य वीणा पर, आइए गौर करें। ये जो प्रश्न संख्या चौथा का बी है दोस्तों, अज्ञेय की कविता असाध्य वीणा में अज्ञेय के कवि कर्म का क्रमिक विकास हुआ है। कवि कर्म का क्रमिक विकास, अब थोड़ा सा आपको ये जटिल लग सकता है, लेकिन वास्तव में ये जटिल नहीं है। अगर आपने क्लास में इस कविता को पढ़ी है या आप पढ़ेंगे तो असाध्य वीणा के विषय में कई डायलॉग चर्चित हैं। जैसे इस कविता में व्यष्टि का समष्टि में और समष्टि का व्यष्टि में रूपांतरण होता है। जैसे इस कविता में आप देखेंगे कि मौन से स्वर तथा स्वर से महामौन की ओर गतिशीलता है। अब ये कुल मिलाकर के अगर ये सब डायलॉग ना समझ में आए तो ऐसे समझिए, अज्ञेय की जो कविता है असाध्य वीणा, वो इस बात का संकेत देती है कि कोई भी सर्जना, कोई भी कला अनुभूति और समर्पण के मेल से ही संभव है। अनुभूति और समर्पण के मेल को ही अनुभावन कहते हैं।
कोई भी कलाकार या रचनाकार जब तक अपना सब कुछ समर्पित नहीं करता है, स्वयं को समर्पित नहीं करता है, तब तक कोई भी सर्जना, कोई भी कला सार्थक नहीं होती, सफल नहीं होती। इस कविता की कथा आप जानते होंगे, जापानी जैन कथा पर आधारित इसमें एक कथा है और उस कथा पर आधारित रचना है, कविता है। ये किस प्रकार प्रियंवद राजा की सभा में आता है, जहां एक असाध्य वीणा रखी हुई है, जो वज्रकीर्ति नामक किसी कलाकार की कठिन साधना से बनाई गई है। किसी भव्य या विशा-, विशाल वृक्ष या किरीटी तरु की शाखा से ये वीणा बनी है। प्रियंवद राजा की सभा में आता है, चुपचाप कंबल बिछाता है और उस पर वीणा को रख करके उस पर माथा टेक देता है। लोगों को लगता है कि अन्य कलाकारों की तरह प्रियंवद भी हार गया, परंतु सच्चाई कुछ और है। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था, वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सबसे पहले प्रियंवद आत्मशोध करता है, उसके बाद प्रियंवद वीणा जिस पेड़ के की शाखा से बनी है, पेड़ जिस प्रकृति में पला है, उस पेड़, उस प्रकृति और वीणा को जिस कलाकार ने रचा है, बनाया है, वज्रकीर्ति की साधना, इन सब के प्रति अनुभूतियों में डूबता है और उन सब के प्रति अपने को सौंप देता है। वह कहता है, नहीं नहीं, यह वीणा मेरी गोद रखी है, रखी रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठ-, बैठा मोद भरा बालक हूँ। सबसे पहले वह संपूर्ण प्रकृति, सृष्टि, उस वृक्ष, उन सब की अनुभूतियों में डूबता है और उन सब के प्रति अपने को सौंप देता है। वह कहता है, ओ तात तरु संभाल मुझे। वो याद करता है उस भव्य वृक्ष को, कहता है, तू उतर बीन के तारों में, तू स्वयं से वीणा के तारों में उतर, स्वयं से गा, अपने अनुभव की लोरी सुना, मैं झूमूं तुम्हारे दोलन की लोरी पर विस्मय होकर के मैं झूम जाऊं। मैं तुम्हारा एक एक अनुभव सुनना चाहता हूं, इसलिए ओ शरण्य मुझे ओट दे। बेशक वीणा मेरी गोद में है, लेकिन प्रियंवद सोचता है कि मैं ही उस भव्य वृक्ष की शरण में बैठा हूँ, तू ही शरण्य है, तू ही तात है, तू ही अभिभावक है। जैसे ही अनुभूतियों के प्रति स्वयं को सौंपता है तो अनुभूति और समर्पण के मेल को अनुभावन कहते हैं।
अज्ञेय ने संकेत दिया कि कोई भी रचना यदि अहंकार के समर्पण से संभव होती है, कोई भी रचना, कोई भी सर्जना, कोई भी कला, जैसे आप लोग कलेक्टर बनने जा रहे हैं, तो जब तक आत्ममूल्यांकन नहीं करेंगे, जब तक इस तैयारी की प्रक्रिया की अनुभूति नहीं करेंगे और उसमें अपने आप को सौंपेंगे नहीं, तब तक सफलता नहीं मिलेगी। अज्ञेय संकेत देते हैं कि प्रत्येक सृष्टि आगे चल कर के सर्जक का रूप लेती है और प्रत्येक सर्जक कभी ना कभी किसी की सृष्टि का अंग होता है। जैसे हमारे पिता अपने पिता की संतान रहे, फिर वो हमारे पिता, हम उनकी संतान, और हम भी किसी की, किसी के पिता हैं या पिता बनेंगे। तो सृष्टि और सर्जक का विकास, अनुभूति और समर्पण का विकास और तमाम प्रकृति के अंगों का साहचर्य लेकर के वीणा बनी है। इसीलिए कवि कर्म का क्रमिक विकास ही वास्तव में व्यष्टि का समष्टि और समष्टि का व्यष्टि रूपांतरण है। वीणा पहले मौन है, मौन से स्वर की ओर मुखरित होती है और फिर वीणा बज करके महामौन में लिप्त हो जाती है। कोई भी कला, कोई भी सर्जना समाज में तभी सार्थक है जब उसका कलाकार या उसका सर्जक या उसका सर्जनाकार अपना श्रेय नहीं ले। जैसे प्रियंवद कहता है, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने, वो मेरा नहीं न वीणा का, वह तो सब कुछ की तथता थी। जिस दिन समाज का प्रत्येक कलाकार, प्रत्येक सर्जक आप जैसा होनहार आईएएस ये समझ ले कि जो कुछ भी हुआ उसमें मेरा श्रेय नहीं, मेरे बनने में तो कई लोगों की तथता है, कई लोगों की सामूहिक भूमिका है। इसलिए यह रचना अनुभूति प्रधान है, अनुभावन प्रधान है। अज्ञेय के विषय में कहा गया कि अज्ञेय मानते थे कि व्यक्ति की अनुभूतियां प्रामाणिक सत्य हैं। अज्ञेय समाज से ऊपर व्यक्ति को मानते हैं। अज्ञेय इतिहास से प्रामाणिक क्षणों को मानते थे, प्रत्येक क्षण की अनुभूति को प्रामाणिक मानते थे। और अज्ञेय ने यह भी कहा कि भाषा नहीं शब्द महत्वपूर्ण है। अज्ञेय इस बात के पक्षधर थे कि मौन भी अभिव्यंजना है। तो ये है कवि कर्म का क्रमिक विकास असाध्य वीणा में। मैं उम्मीद करूं कि आप इसे समझ के लिख पाए और लिख पाएंगे। क्लास में एक एक बात को ढंग से सुनिए। इसलिए कुछ लोगों ने कहा कि ये कविता रहस्यवादी है, क्योंकि जो वीणा है वह जीवन सत्य का प्रतीक है, जो भव्य वृक्ष है संपूर्ण जीवन का प्रतीक है, और वीणा का बजना जीवन सत्य के उद्घाटन का प्रतीक है।
जीवन को देकर ही जीवन को जाना जा सकता है। लोग कहते हैं मैंने ये बाल धूप में नहीं सुखाए। जैसे वज्र कीर्ति जो वीणा बनाता है वो कठिन साधक, उसने संपूर्ण जीवन देकर के वीणा बनाई। और प्रियंवद अपने संपूर्ण जीवन की अनुभूतियों को वीणा के बनने उसकी तमाम सर्जना प्रक्रिया के प्रति सौंप देता है, स्वयं को सौंप देता है, संपूर्ण जीवन सब कुछ को सौंप देता है। कहता है कौन प्रियंवद जो दंभ करके आए इस महान करुवाद्य के सामने। दंभ को मिटाकर स्वयं को शिशु समझकर, स्वयं को अबोध बालक समझ करके जैसे समर्पण करता है, वीणा झंझना उठती। ये आपकी सफलता के लिए भी संकेत है। तो दोस्तों ये रहा प्रश्न संख्या चौथा का बी। आइए प्रश्न संख्या चौथा का सी देखें। ये निबंधात्मक प्रश्न है और बड़ा महत्वपूर्ण है। युद्ध की समस्या मनुष्य की सारी समस्याओं की जड़ है, इस कथन के आलोक में कुरुक्षेत्र दिनकर। दोस्तों वास्तव में जो कुरुक्षेत्र है यह एक चिंतन काव्य है, विचार प्रधान महाकाव्य है। सात सर्ग है इसमें, इसलिए कुछ लोग इसे महाकाव्यात्मक रचना कहते हैं। इसमें महाकाव्यात्मकता है, महाकाव्यत्व है, और लोगों ने ये माना कि ये विचार प्रधान चिंतन प्रधान रचना है। इसके केंद्र में युद्ध की ही समस्या है और युद्ध की समस्या ही सभी समस्याओं का मूल भी है। दिनकर का ही मन हृदय और बुद्धि के स्तर पर विभाजित है। इस रचना में जो भीष्म पितामह और युधिष्ठिर दो पात्र हैं, अगर दिनकर इन दोनों पात्रों को नहीं भी लेते तो भी अपनी बात कहते। उन्होंने स्वयं इस रचना की भूमिका में इस बात को स्वीकार किया। दिनकर का तर्क है कि महाभारत के या दो पौराणिक पात्रों को सहारा बना करके, आधार बना करके मैंने जो विचार रखा है, इससे इसकी प्रामाणिकता बढ़ जाती है। भीष्म पितामह समाजवादी आदर्शों के परिचायक हैं, प्रतिशोध, प्रतिहिंसा, इन मूल्यों से भरे हुए हैं, सामाजिक न्याय के परिचायक हैं। लेकिन जो युधिष्ठिर हैं वो व्यक्तिवादी चरित्र हैं। कुछ कह सकते हैं कि अहिंसा, दया, करुणा जैसे गांधीवादी मूल्यों में विश्वास है उनका, और भीष्म पितामह का विश्वास मार्क्सवादी मूल्यों में। युधिष्ठिर को लगता है कि काश मैंने दुर्योधन की बात मान ली होती, मैं पांच गांवों की भी जिद नहीं करता, कम से कम ये भीषण रक्तपात तो नहीं होता, ये खून खराबा तो नहीं होता। महाभारत युद्ध के पश्चात अपने ही बंधु बांधवों, अपने लोगों, अपने परिजनों की लाशों को देख करके युधिष्ठिर विचलित हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि युद्ध हमेशा अशांति को जन्म देता है, युद्ध मानवीय मूल्यों के लिए खतरा है। महात्मा गांधी भी इस बात के पक्षधर थे कि अतिशय विज्ञानवाद मानवघाती है, विज्ञानवाद से युद्ध को बढ़ावा मिलता है, बर्ट्रेंड रसेल ने भी माना था। और युद्ध समाज में हिंसा, मारकाट, अराजकता, कई समस्याओं को जन्म देता है, यानी युद्ध की समस्या सभी समस्याओं के मूल में है। लेकिन भीष्म का तर्क है जो बड़ा सीधा सा है। भीष्म कहते हैं जब तक मनुज मनुज का सुख भाग नहीं सम होगा, शांत नहीं कोलाहल होगा, रण नहीं कम होगा। मनुष्य मनुष्य के बीच उत्पादनों के उत्पादन के साधनों का जब तक संतुलित विभाजन नहीं होगा तब तक युद्ध खत्म नहीं होगा। और दूसरी बात, युद्ध को बुलाता कौन है? चुराता न्याय जो, वही रण को बुलाता है। जो न्याय का अपहरण करता है, अन्यायी अत्याचारी लोगों के द्वारा ही युद्ध की घोषणा की जाती है, यही लोग युद्ध को आमंत्रित करते हैं। अब एक तीसरा तर्क, एक तरफ अत्याचारी सत्ता है, अन्यायी अपराधी लोग हैं, और दूसरी तरफ सीधे साधे मानवीय मूल्यों से जुड़े लोग, शांति के साथ जीने वाले आम लोग हैं। एक तरफ कोई सर्वस्व हमारा छीनने को तैयार है और हम चुपचाप हाथ पर हाथ धरे बैठे। तो गांधी भी कहते थे इस बात को कि जो अहिंसा भय या कायरता से अपनाई जाती है वो अहिंसा नहीं है, वो तो कायरता है। इसीलिए कायरता और हिंसा में एक का चयन करना पड़े तो मैं हिंसा का चयन करूंगा, गांधी स्वयं कहते थे। गांधी अहिंसावादी थे, कायर नहीं थे। इसलिए इस रचना का तर्क देखिए कितना सॉलिड है। छीनता हो स्वत्व कोई, आपका सब कुछ, आपका अपनापन, आपकी स्वतंत्रता, आपकी निजता, आपके जीने का अधिकार, सब कुछ कोई छीन लेने को तैयार हो, तो छीनता हो स्वत्व कोई और तू त्याग तप से काम ले, यह पाप है। तो पुण्य क्या है? पुण्य है विच्छिन्न कर देना, काट देना उसे, बढ़ रहा तेरी तरफ जो हाथ है।
अन्याय सहकर मौन रहना भी महादुष्कर्म है, याद रखिएगा। इसलिए न्यायार्थ अपने बंधु को भी दंड देना धर्म है। युद्ध अन्याय को खत्म करने के लिए है। बेशक युद्ध से शांति भंग होती है, लेकिन अशांति को खत्म करने के लिए, अराजकता को खत्म करने के लिए युद्ध आवश्यक है। इस रचना में अंतिम सर्ग में एक आदर्श है, पृथ्वी साम्राज्य बन जाए स्नेह का, काश की युद्ध कभी हो ही नहीं। ये रचना मानती है मानव जिस पर चलता है वह मिट्टी है, आकाश नहीं है। ये रचना मानती है कुरुक्षेत्र की धूल नहीं इति पंथ का, मानव ऊपर और बढ़ेगा। मनु का पुत्र निराश नहीं है, नौ धर्म प्रदीप अवश्य जलेगा। इसमें आदर्श है, कल्पना है कि काश की युद्ध ना हो। लेकिन एक मूवी थी जिद्दी, सनी देओल की, उसमें पिता शिक्षक है, तो एक शिक्षक पिता कहता है कि मैं समझ गया हूं बेटे, जानवर को मारने के लिए जानवर बनना जरूरी है। हमारे शास्त्रों में तुलसी जैसे रचनाकारों ने सबने माना सठम साठ्यम समाचरित, भय बिनु हो ही न प्रीति। दुष्ट को मारने के लिए दुष्टता की आवश्यकता पड़ती है, हिंसा को खत्म करने के लिए हिंसा आवश्यक है। ऐसे ही जो लोग युद्ध को आमंत्रित करते हैं, अत्याचार अन्याय को बढ़ावा देते हैं, ऐसी शक्तियों को खत्म करने के लिए युद्ध जरूरी है। इसीलिए युद्ध से शांति भंग होती है, लेकिन शांति की स्थापना तब तक नहीं होगी जब तक युद्ध को अपनाया ना जाए, क्योंकि युद्ध से ही समत्व की स्थापना हो सकती है, विषमताओं को खत्म किया जा सकता है। तो रचना, ये प्रश्न संख्या सी है चार का, कि जो कुरुक्षेत्र है, युद्ध की समस्या सभी समस्याओं की जड़ है। इस कथन पर विचार करें, कुरुक्षेत्र के आलोक में इस कथन की समीक्षा करें। रामधारी सिंह दिनकर। दोस्तों आइए देखें अब प्रश्न संख्या जो पांच है, पांचवें प्रश्न से गद्य की व्याख्या है। पांचवें का जो ए है वो पंक्ति देखिए। अगर आपको याद हो, आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा है और हृदय की मुक्तावस्था रस दशा है। हृदय की इसी मुक्त दशा को व्यक्त करने के लिए वाणी जब शब्दों का विधान करती है तो उसे कविता कहते हैं। यह व्याख्या है कविता क्या से। कविता क्या है? आचार्य शुक्ल का निबंध है।
आचार्य शुक्ल कहते हैं, क्या व्याख्या करेंगे? याद रखिए, व्याख्या कभी पंक्ति की नहीं होती, पूरी रचना प्रक्रिया की। कविता क्या है का यदि मूल भाव आप समझ लें तो कविता मनुष्य को मनुष्यता की उच्च भूमि में ले जाती है। कविता पशु की आवश्यकता नहीं है, मनुष्य की आवश्यकता है। शुक्ल जी लिखते हैं, लिखते हैं जैसे जैसे सभ्यता का विस्तार होता जाएगा, कविता मनुष्य के लिए उतनी ही आवश्यक होती जाएगी। कविता न केवल मनुष्य क्षेत्र के भीतर है, मानवेतर जगत के बाहर भी है, संपूर्ण चराचर जगत में। कविता मनुष्य के हृदय को संकुचित राग से ऊपर उठा करके व्यापक विश्व राग से जोड़ती है, यानी मानवता और मानवीय मूल्यों की स्थापना का काम कविता का है। जैसे ही हम पूरे विश्व को अपना मानने लगते हैं, वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व मेरा है, ये अपने पराये का भेद, ऐसी संकीर्णता छोड़ देते हैं, तो उसे हृदय की मुक्तावस्था कहते हैं और इसे ही रस दशा। शुक्ल जी कहते हैं कि साहित्य में जो रस है उसका काम लौकिक अनुभूति है। इसीलिए उन्होंने अपनी आलोचना दृष्टि में कहा कि रस की लोकवादी अवधारणा जरूरी है। लौकिक जगत, मानवीय जगत को समझना, उसे अपनाना, अपने हृदय को संकुचित स्तर से ऊपर उठाकर पूरे विश्व से जोड़ देना, सबको अपना मान लेना, यही यदि हृदय की मुक्त अवस्था है तो कविता इसी हृदय की मुक्त दशा को व्यक्त करती है। कवि की वाणी से या लोगों के मुख से जब ऐसे शब्द निकलें, ऐसे शब्दों का विधान हो जिससे लगे कि मनुष्य संपूर्ण मानवता का है, तो उसे ही कविता कहते हैं। इसलिए पहली पंक्ति पे गौर कीजिए, जब कभी वह अपनी पृथक सत्ता की धारणा से छूटकर अपने आप को बिल्कुल भूलकर विशुद्ध अनुभूति मात्र रह जाता है, तब वह मुक्त हृदय हो जाता है। शुक्ल जी कहते हैं कि सृष्टि के आरंभ से ही मनुष्य अपने भावों और विचारों को कभी एक दूसरे से मिलाता, कभी लड़ाता आगे बढ़ता है और इस प्रक्रिया में स्वयं को पृथक सत्ता मान लेता, समाज को अलग। जिस दिन मनुष्य अपने को पृथक न मानकर समाज का अंग माने, पूरी मानवता का, विश्व सृष्टि का अंग माने, तो कहेंगे उसका हृदय मुक्त हो गया, वह संकुचित बंधन में नहीं है। देखिए कितनी अच्छी व्याख्या है, कर ले जाएंगे।
दोस्तों, प्रश्न संख्या पाँच का भी देखिए, मैं फिर काम शुरू करूंगा यहीं इसी गांव में, मैं प्यार की खेती करना चाहता हूँ। ग्रामवासिनी भारत माता के मैले आंचल तले। कहता है आंसू से भींगी इस धरती पर प्रेम की फसलें लहलहाएंगी। ये डॉक्टर प्रशांत का मैं साधना करूंगा ग्रामवासिनी भारत माता के मैला आंचल तले। डॉक्टर प्रशांत का कथन है, मैला आंचल का कथन है। आप जानते हैं कि मैला आंचल एक आंचलिक उपन्यास है। आंचलिकता यथार्थवादी दृष्टि है। आंचलिक जीवन में कई रूढ़ियां हैं, कई विसंगतियां हैं, कई प्रकार की विषमताएं हैं, काम कुंठाएं हैं, जातिगत दलगत मान्यताएं हैं, अशिक्षा है, अंधविश्वास है। यथार्थ सिर्फ समाज को समझना ही नहीं, प्रेमचंद की जो आरंभिक आदर्शवादी दृष्टि रही है या प्रेमचंद का जो आरंभिक लेखन है उसमें आदर्श समाधान के तौर पर आता है और कहीं ना कहीं मैला आंचल में रेणु ने भी उसी समाधान को पकड़ा। डॉक्टर प्रशांत समझ लेता है, वह मेरीगंज गांव में आता है मलेरिया अनुसंधान के लिए। उसने बीमारी का कारण पकड़ लिया और पकड़ के कहता मैंने जान लिया, मैंने रोग को पकड़ लिया, बीमारी को पकड़ लिया, डॉक्टर का रिसर्च कंप्लीट हो गया, उसने जान लिया कि दो ही मुख्य कारण हैं, गरीबी और जहालत। आंचलिक क्षेत्रों में, आंचलिक जीवन में ये गरीबी और जहालत दो बड़ी समस्याएं हैं और उसी की वजह से जो आंचलिक जीवन है उसकी धरती आंसू से भीगी हुई है। आंचलिक जीवन का जो अंचल है वह ग्रामवासिनी भारत माता का मैला अंचल है। वहाँ कई प्रकार की समस्याएं हैं, पीड़ाएं हैं, विद्रूपताएं हैं। आज की समस्या ये है कि हम लोग हैं तो सब गांव देहात के ही। याद रखिए, हम सरकारी स्कूलों में, कॉलेजों में दाखिला लेना चाहते हैं, डॉक्टर बनने के लिए हमें सरकारी मेडिकल कॉलेज चाहिए, लेकिन पता नहीं डॉक्टर बनते ही हमें प्राइवेट बड़े अस्पताल क्यों जंचते हैं। हम गांव में जा कर के प्रैक्टिस क्यों नहीं करना चाहते, हम शहरों में रहना चाहते हैं। आज आप लोग सोशल इशू पढ़ते हो, सामाजिक मुद्दे, तो आप लोग एक शब्द उसमें इस्तेमाल करते हो या इकोनॉमी में भी P U R A, PURA, providing urban amenity in rural areas.
स्मार्ट सिटी बनाना अच्छी बात है, लेकिन स्मार्ट गांव बनाने की कल्पना डॉक्टर प्रशांत के इस कथन में। एक डॉक्टर शहर में रहे, शहरी आवास में रहे और प्राइवेट हॉस्पिटल वगैरह में प्रैक्टिस करके खूब पैसे कमाए, इससे बेहतर है कि इस प्रकार की जो नोबल सेवाएं हैं उनका सदुपयोग ग्रामीण क्षेत्र में हो, आंचलिक क्षेत्र में हो। यदि ग्रामीण आंचलिक क्षेत्र में, क्योंकि भारत गांव का देश है, गांधी भी कहते हैं, ग्रामवासिनी भारत माता के मैला आंचल तले जो लोग प्रेम की खेती करेंगे, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी दुख दर्द पीड़ाएं असमानताएं अधिक हैं, नियोजन की समस्या है, भूखमरी अधिक है, प्राकृतिक आपदाओं का प्रकोप अधिक है, बेरोजगारी अधिक है, गरीबी है, कुपोषण है, अशिक्षा है। तो यदि इन समस्याओं से हम निजात पाना चाहते हैं तो ग्रामीण क्षेत्र में ग्रामवासिनी भारत माता के मैले आंचल तले लोगों को प्यार की खेती करनी होगी। इसलिए डॉक्टर प्रशांत का ये कथन है। अब इसमें लिख सकते हैं कि एक यथार्थवादी उपन्यास है, प्रस्तुत पंक्तियाँ ये संकेत देती हैं कि आंचलिक जीवन में कई प्रकार की समस्याएं हैं। डॉक्टर प्रशांत उन समस्याओं के मूल में जाता है और देखता है गरीबी, जहालत जैसी समस्याएं। वह देखता है कि जातिगत दलगत राजनीति है, काम कुंठा है, दरिद्रता है, जातिगत शोषण है, महिलाओं के प्रति व्यभिचार वृत्ति है। अब ऐसे में एक पढ़ा लिखा डॉक्टर या समाज सेवक के रूप में कोई जागरूक व्यक्ति अपनी सेवा ग्रामीण क्षेत्र में दे तो निश्चित तौर पर आंसू से भींगी हुई धरती में भी खुशहाली बिखरेगी, प्यार की फसलें लहलहाएंगी। ये प्रश्न संख्या पाँच का जो बी है व्याख्या के तौर पर। पांच का सी देखिए, यहां दे दिया, अपनी गाय थी मार डाली, फिर किसी दूसरे का जानवर तो नहीं मारा। तुम्हारी तहकीकात में यही निकलता है, यही लिखो। पहना दो मेरे हाथों में हथकड़ियां। देख लिया तुम्हारा न्याय, तुम्हारे अकल की दौड़, गरीबों का गला काटना दूसरी बात, दूध का दूध और पानी का पानी करना दूसरी बात। ये गोदान का डायलॉग है और धनिया का संवाद है। प्रकरण है दारोगा के द्वारा हीरा के घर की तलाशी लिए जाने का। आप लोग देखते हैं ना, प्रस्तुत पंक्तियाँ प्रेमचंद रचित गोदान से ली गई हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ प्रसंग दरोगा के द्वारा होरी के घर, सॉरी, हीरा के घर की तलाशी लिए जाने से जुड़ा हुआ है। होरी संयुक्त पारिवारिक मर्यादा को समझता है। होरी जानता है कि उसकी गाय को जहर उसी के भाई हीरा ने दिया है। उसके बाद भी वह हीरा के घर का दायित्व अपने कंधे पे उठाता, उसकी गृहस्थी का बोझ उठाता है। वो जानता है कि बड़े भाई के जिंदा रहते छोटे भाई के घर में पुलिस थाना कचहरी पहुंचे ये अच्छी बात नहीं, उसमें भी तब जब छोटा भाई घर छोड़ के भाग गया है, अब उसकी पत्नी पुनिया घर में है। होरी संयुक्त पारिवारिक मर्यादा और आस्था से जुड़ा है। वह ग्रामीण संस्थाओं में आस्था रखता है। होरी आस्थावान पीढ़ी का किसान है। धनिया कटु यथार्थवादी चरित्र है। वह जानती है कि घर में दूध दही अंजन लगाने को नहीं है, भूखमरी का शिकार पूरा परिवार है। वैशाख तो किसी तरह कटा, मगर जेठ आते आते घर में अनाज का एक दाना नहीं बचा। धनिया जानती है चाहे कितना भी पेट तन क्यों न जारो, एक एक पैसे को दांत से क्यों न पकड़ो, मगर यह लगान है कि बेबाकी होने का नाम नहीं लेता। धनिया इस बात को जानती है कि होरी नीम जान जैसे तैसे जी रहा है। एक वक्त वो भी आधा पेट खा करके दिन रात मेहनत करने वाला परिवार भला तलाशी रोकने के लिए रिश्वत दे तो कहाँ से दे, कर्ज लेकर के ही देना पड़ेगा। होरी रिश्वत के तीस रुपए कर्ज लेकर के देना चाहता है और उसे झपट्टा मार के धनिया गिरा देती है और दरोगा को कहती है कि जो समझ में आए तुम्हारे रिपोर्ट में लिखो, अपनी तहकीकात में लिखो। दरोगा कहता है इसी शैतान की खाला ने अपनी गाय को जहर दिया है और इल्जाम हीरा पर लगाना चाहती है। धनिया कहती है हाँ बिल्कुल, तुम्हारे तहकीकात में यही बनता है, यही सही। मेरी गाय थी मैंने मार डाली, किसी और का पशु तो नहीं मारा। प्रेमचंद यथार्थवादी उपन्यासकार थे, लेकिन आरंभ में उनका आदर्शवाद अंत अंत तक खत्म नहीं होता है। माता दिन को भी सुधारते हैं, देखिएगा। मालती जो सतरंगे पंखों वाली तितली बनी घूमती है, उस मालती को भी श्रद्धा का विषय बना देती है। प्रेमचंद अंत अंत तक सामाजिक संस्थाओं के मोह को नहीं त्याग पाते। ठीक है, 1916 में पंच परमेश्वर कहानी लिखते हैं और उसमें लिखते हैं कि पंचों के मुख में परमेश्वर का वास है। और 1936 में यही धनिया कहती है कि ये पंच हत्यारे गांव के मुखिया नहीं राक्षस हैं, राक्षस। इन सब के बाद कहीं ना कहीं प्रेमचंद इस बात को जानते थे कि भारतीय समाज की अपनी संस्थाएं हैं, ग्रामीण मान्यताएं हैं, उन मान्यताओं को पूरी तरह खारिज नहीं किया जा सकता। आप कफन कहानी में भी देखेंगे कि बाप और बेटा, घीसू और माधव, कफन के पैसे को शराब और मछली खाने या भोजन करने में, स्वादिष्ट व्यंजन खाने में उड़ा देते हैं, लेकिन उनके मन की एक आस्था है, जिन लोगों ने इस बार पैसे दिए वही फेर देंगे। प्रेमचंद कहीं ना कहीं इस बात को जानते थे कि भारतीय समाज में एक पुरुष, चाहे वो किसी भी पद पर हो, पर स्त्री पर हाथ नहीं उठा सकता। और धनिया भी इस बात को जानती है। इसीलिए जहां होरी दरोगा की घुड़की से अपने आप में सिमट जाता है, सहम जाता है, धनिया नहीं डरती है। वह कहती है अपनी गाय थी मार डाली, किसी और का पशु तो नहीं मारा, किसी और का जानवर तो नहीं मारा, तुम्हारी तहकीकात में यही लिखता है यही लिखो, पहना दो हाथों में हथकड़िया। वो कहती है कि गरीबों का गला काट रहे हो, गला काटना अलग बात है, लेकिन दूध का दूध और पानी का पानी करना दूसरी बात है। एक जगह पंडित दाता दीन को भी इसी तरीके से दो टुक जवाब देती है। जब दाता दीन कहता है कि झुनिया को अपने घर से निकाल दो, कहती है धनिया महाराज हमें हमारी नाक इतनी प्यारी नहीं, इसके पीछे एक जीव की हत्या कर दें। वही काम जब बड़े करते हैं तो इससे उनकी नाक नहीं कटती, और हम छोटे लोग करते हैं तो हमारी नाक कट जाती है। महाराज हमें हमारी नाक अपनी इतनी प्यारी नहीं कि इसके पीछे एक जीव को घर से निकाल दें, अपनी गर्भवती बहू को घर से निकाल दें। तो ये पंक्तियाँ गोदान की हैं। देखिए व्याख्या में इन बातों को आप लिख सकते हैं। जो चौथी व्याख्या है डी, देखिए कितनी सिंपल पंक्तियां हैं। वह बहुत अद्भुत अनुभव था माँ, बहुत अद्भुत, नीलकमल की तरह कोमल और आर्द्र, वायु की तरह हल्का और स्वप्न की तरह चित्रमय। ये पंक्तियां मोहन राकेश के नाटक आषाढ़ का एक दिन की हैं।
इन पंक्तियों का भाव समझिए। एक तरफ पुत्री है जो किशोरावस्था को पार की है, अभी अभी यौवनावस्था में आई है, मल्लिका। दूसरी तरफ अधेड़ माँ है अंबिका, जो वैधव्य जीवन जी रही है, जीवन की त्रासदी के यथार्थ को झेल रही है। भावना और यथार्थ का यहाँ द्वंद्व है। मल्लिका कहती है, माँ मैंने भावना में एक भावना का वर्ण किया है, वह संबंध मेरे लिए सभी संबंधों से बड़ा है, जो पवित्र है, कोमल है, अनश्वर है। और दूसरी तरफ माँ अंबिका है जो जानती है कि भावनाओं से पेट नहीं भरता। वो कहती है, क्या होती हैं ये भावनाएं, क्या इनसे स्थूल आवश्यकताओं की पूर्ति हो सकती है? तुम जिसे भावना कहती हो वो मेरे लिए सिर्फ छल है, आत्म प्रवंचना है, छलना है। क्या होती हैं ये भावनाएं? मोहन राकेश ने दिखाया कि जो भावना में होगा वो यातना में होगा। भावना के कारण ही मल्लिका जीवन भर घुटती और पीसती चली आई। उसके जीवन में जो संत्रास है, जो अकेलापन है, इसी भावना के कारण है। दूसरी तरफ जो कालिदास है वो भावना को सिर्फ प्रेरणा मानता है और भावना से ऊपर उठ करके यथार्थ को समझ लेता है। वो कहता है कि राजकीय मुद्राओं से कृत होने वाला व्यक्ति नहीं, लेकिन अंततः उन्हीं राजकीय मुद्राओं से के हाथों बिक जाता है। वह राजकवि का पद स्वीकार कर लेता है और फिर कश्मीर का शासक भी बन जाता है। आप लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियां मोहन राकेश रचित नाटक आषाढ़ का एक दिन से ली गई हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ प्रसंग मल्लिका और अंबिका के संवाद से जुड़ा हुआ है, जिसमें भावना और यथार्थ का द्वंद्व उद्घाटित है। मोहन राकेश ने माना जो भावना में होगा वो यातना में होगा। मोहन राकेश ने लिखा कि मैं व्यक्ति तथा समाज की यातना की कथा लिखता हूँ। आप इसे लिख सकते हैं। दोस्तों, अब जो व्याख्या है अगली पांचवी व्याख्या, यानी पांचवें प्रश्न का प्रश्न संख्या ई, निर्मल वर्मा के परिंदे से आप देखिए, इस बार मुझे छह सात महीनों की छुट्टी लेकर आराम करना चाहिए, लेकिन अगर मैं ठीक हूँ तो भला इसकी क्या ज़रूरत है। और ऊपर की पंक्ति में केंद्रीय भाव है। उनकी बात कुछ समझ में नहीं आती, हमेशा दो बातें एक दूसरे से उल्टी करते और कहती हैं।
निर्मल वर्मा नई कहानी धारा के कथाकार हैं। हालांकि नई कहानी को विकसित करने में मोहन राकेश, डॉक्टर राजेंद्र यादव, कमलेश्वर जैसे लोगों ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन निर्मल वर्मा ने नई कहानी को एक नया सोपान दिया। यदि नई कहानी की संवेदनाओं को, मूल भावों को आप देखेंगे तो अकेलापन, कुंठा, संत्रास, त्रासदी, अजनबियत, मूल्यों से बेगानापन जैसी कई विशेषताएं रही हैं। व्यक्ति की कथनी और करनी में भेद नई कहानी धारा की सबसे बड़ी पीड़ा है। व्यक्ति का द्वंद्व, व्यक्ति का द्विधाग्रस्त होना, विभाजित होना, व्यक्ति और समाज में टकराहट, व्यक्ति कहता कुछ है करता कुछ है। तो ये जो पंक्तियां हैं निर्मल वर्मा की कहानी परिंदे से हैं। अब अगर आपको ये मूल्य पकड़ में आए तो विदेशी एक दो पात्रों के आधार पर ये कहानी लिखी गई है। आप समझ सकती हैं कि स्वातंत्र्योत्तर भारत में जो कहानियाँ लिखी गईं, या यूँ समझिए कि जो नई कहानी आंदोलन है वो आधुनिक भावबोध को केंद्र में लेकर के चलती है। और आधुनिक भावबोध में कई बातें हैं जहाँ व्यक्ति समाज के बीच द्वंद्व, व्यक्ति की कथनी और करनी में पूरी तरह भेद, व्यक्ति का मानसिक द्वंद्व, व्यक्ति हृदय और बुद्धि के स्तर पे बंटा हुआ है, कहता कुछ करता कुछ, कहना चाहता है कुछ कहता कुछ है। तो इस प्रकार की समस्याएं इन पंक्तियों में व्याप्त हैं। व्याख्या में कभी भी पंक्ति की व्याख्या मत कीजिए, पूरी रचना प्रक्रिया को समझिए। रचनाकार कहना क्या चाहता है, रचनात्मक उद्देश्य को समझिए। दोस्तों आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या जो छह है, मुंशी प्रेमचंद कृत गोदान भारतीय कृषक जीवन के वास्तविक धरातल का सटीक चित्रण प्रस्तुत करता है। 20 अंक का प्रश्न है ये, छह का ए। आप लोग जब जब गोदान पढ़ते हो तो गोदान में तीन डायलॉग याद रखिए। गोदान औपनिवेशिक भारत का निर्मम दस्तावेज है, समझिएगा। गोदान में चौतरफा शोषण है।
गोदान अपने युग का प्रतिबिंब है और आने वाले युग की प्रसव पीड़ा है। अगर ये पंक्तियां आपको याद हो जाएं मित्रों तो प्रश्न देखिए, गोदान भारतीय कृषक जीवन के वास्तविक धरातल का सटीक चित्रण है। फिर आप लोग कहते हो कि गोदान कृषक त्रासदी का नाटक है। फिर आप लोग कहते हो गोदान की केंद्रीय समस्या ऋण की समस्या है। गोदान शीर्षक अपने आप में इस प्रश्न का उत्तर है, भारतीय कृषक जीवन का वास्तविक धरातल। गोदान औपनिवेशिक जमींदारी, महाजनी, पुरोहिती चौतरफा शोषण को उद्घाटित करता है। गोदान में होरी जैसे सीमांत किसान जो जीते जी अपने दरवाजे पर एक गाय नहीं बांध पाते, उन्हें भी मरते समय गौदान करना पड़ता है। यही इस कहानी, सॉरी, इस उपन्यास का केंद्रीय भाव है और इस प्रश्न का फलक भी है। होरी का परिवार सुबह से शाम तक खेतों में लगा हुआ है, मगर फिर भी दोनों वक्त पेट भर के रोटी नहीं मिलती। होरी एक जगह सोचता है, क्या खाकर मोटे हुए हो, मोटे तो वो होते हैं जिन्हें ना ऋण की चिंता है न मर्याद की सोच। होरी एक जगह चिंतित है कि बैसाख तो किसी तरह कटा, मगर जेठ आते आते घर में अनाज का एक दाना न बचा। खाने वाले एक ही महीने में कृषक परिवार के घर में अनाज नदारत है, क्योंकि खेत की खड़ी फसल खेत से ही तुल करके या तो महाजनों के गोदाम में पहुंच जाती है या फिर जमींदार के आंगन में। अलाभकर कृषि, बेगारी की दशा। होरी कहता है कि हमसे अच्छे वो हैं जो दस-दस रुपए के नौकर हैं, लेकिन खेती में जो मर्याद है किसानी में, वो मजदूरी में कहाँ। होरी कहता है कि यदि मजदूर बन जाए तो किसान हो जाता है और किसान बिगड़ जाए तो मजदूर हो जाता है। होरी इस बात को जानता है कि किसानी की जो मर्यादा है खेती की, वो मजदूरी में नहीं है। लेकिन भारतीय औपनिवेशिक व्यवस्था के किसान या औपनिवेशिक व्यवस्था के भारतीय किसान कैसी त्रासदी झेल रहे थे कि होरी जो जानता है मजदूरी और किसानी का क्या अंतर है, वही होरी अंततः अपने ही खेतों में बंधुआ मजदूर बनता है और कहता है मजदूरी करना कोई पाप तो नहीं। अब जरा समझिए, एक किसान, ग्रामीण परंपरा का किसान, भारतीय स्वनिर्भर ग्रामीण सामाजिक व्यवस्था का किसान किन मार्मिक मूल्यों से होकर के गुजरता आया है, उसकी अपनी मर्यादा है, उसकी अपनी शाख है, उसकी अपनी पहचान है, उसकी सामाजिक हैसियत है। होरी की इज्जत राय साहब के दरबार में भी है। इसलिए उपन्यास के आरंभ में ही धनिया को डांटता है, कहता है जो बात तू नहीं समझती उसमें टांग क्यों अड़ाती है धनिया। धनिया कहती है कि हमने जमींदार के खेत ही तो जोते हैं, वो लगान ही तो लेगा। लेकिन होरी जानता है कि जब अपनी गर्दन दूसरों के पांव तले दबी हो तो कुशल तलवे सहलाने में ही है। सभी मर्यादाओं का होरी निर्वाह करता है, संयुक्त परिवार का, बिरादरी का, लेकिन इन्हीं परंपराओं मर्यादाओं के निर्वाह में होरी घुटता है, पिसता है और अंततः इन्हीं मर्यादाओं के शोषण के हाथों वह मौत का शिकार होता है। वह अंत में कहता है कि कब तक जिलाएगी धनिया, सारी सारी दुर्दशा तो हो गई, अब चलने दे, गाय की साध मन ही में रह गई। एक किसान, उसके जीवन का दो ही तो आधार है, खेती और पशुपालन, लेकिन होरी जैसे किसान अपने खूंटे पर गाय नहीं बांध पाते। एक ग्रामीण किसान धूमधाम से बच्चों की शादी करना चाहता है। पुत्र गोबर की शादी में वह धोखा खाता है, क्योंकि पुत्र जो है वो अंतर्जातीय प्रेम विवाह करके आता है। विवाह से पहले ही गर्भवती झुनिया को घर में लाकर बिठाकर भाग जाता है और होरी की सारी की सारी दुर्दशा इसी वजह से होती है। और दूसरा प्रकरण कि बड़ी बेटी की शादी सोना के लिए कर्ज लेता है और छोटी बेटी रूपा को अपनी अपनी ही उम्र के बराबर एक अधेड़ व्यक्ति राम सेवक से पैसे लेकर छोटी बेटी की शादी करता है। होरी को लगता है बीच चौराहे पर खड़ा कर दिया गया हूँ, जो आता है मेरे मुंह पर थूक करके चला जाता है। अपने भारतीय समाज में पैसे लेकर बेटी का ब्याह करना, इसे बेटी बेचवा कहती। अब देखिए प्रश्न, गोदान भारतीय कृषक जीवन के वास्तविक धरातल का सटीक चित्रण है। कुछ लोगों ने, इंद्रनाथ मदान जैसे लोगों ने तो यहाँ तक कहा था, प्रेमचंद को सलाह दिया था कि इसकी मुख्य कथा ग्रामीण कथा ही है, प्रेमचंद की शहरी कथा बेमतलब है, निकाल दीजिए। नंद दुलारे वाजपेयी कहते हैं ग्रामीण और शहरी कथा में कोई मेल नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं है, गांव और शहर दोनों मिला करके औपनिवेशिक भारत की मुकम्मल तस्वीर इस उपन्यास में खींची गई है। देखिए कितना सिंपल प्रश्न है, क्या लिख पाएंगे, कर पाएंगे? दोस्तों छठा का जो बी है, आंचलिक उपन्यास के तत्व में मैला आंचल। सबसे पहले आंचलिकता की परिभाषा दीजिए, इसमें क्या है?
डॉक्टर नेमी चंद्र जैन ने कुछ कहा, डॉक्टर देवराज ने कुछ कहा, शिवपूजन सहाय ने कुछ कहा। नेमी चंद्र जैन कहते हैं कि आंचलिक कथाकार शहरी एक रास्ता और आत्माभिमुखता से ऊब कर आंचलिक कथा और आंचलिक जीवन की ओर मुखर होता है। कहते हैं जीवन राग और जीवन विविधता की तलाश में ही आंचलिक कथा का जन्म हुआ। देवराज लिखते हैं, डॉक्टर देवराज, कि आंचलिक उपन्यासों में न केवल कथा का परिवेश बदलता है, न केवल शिल्प बदलता है, बल्कि नायक की संकल्पना बदल जाती है, पूरा अंचल ही नायक हो जाता है। मैला आंचल आंचलिक उपन्यासों में शिखर है और आंचलिक उपन्यासों के कुछ अपने तत्व हैं। क्या क्या तत्व हैं? नायक अंचल ही होता है, ना कि कोई पात्र या चरित्र। आंचलिक उपन्यासों में अशिक्षा, अंधविश्वास, जातिगत मान्यताएं, विषमता, शोषण, कामकुंठा, आंचलिक संगीत, आंचलिक भाषा और राजनीति की विशेष भूमिका होती है। ये सब आंचलिकता के तत्व हैं। देखिए इसमें राजनीति, गांधीवाद के दो आयाम हैं, गांधीवाद का सर्जनात्मक रूप और विध्वंसात्मक रूप। विध्वंसात्मक रूप बालदेव, सर्जनात्मक रूप बावनदास। आंचलिक उपन्यासों में अशिक्षा, अंधविश्वास। मेरीगंज गांव में मात्र दस लोग पढ़े लिखे हैं। पढ़े लिखे होने का अर्थ अंगूठा टेकने से लेकर के, अंगूठा छाप होने से लेकर तहसीलदारी की पढ़ाई तक, बाकी मात्र दो लोग मैट्रिक तक पढ़े हैं। अंधविश्वास का आलम यह है कि गांव में भूतों की अलग-अलग प्रजातियां हैं। कहीं पीपल के पेड़ पर उल्टा लटकने वाला भूत, कहीं चींटी काटने वाला, चिकोटी काटने वाला भूत, और आजकल एक नई प्रजाति आई है बनर भूता की। डॉक्टर प्रशांत ने इंजेक्शन दिया, इससे बानर केंकियाते केंकियाते मर गया और अब वह बानर का भूत बन गया। पूरे गांव में काम कुंठा है। कई ऐसे प्रकरण हैं, ठाकुर हरगौरी का, सहदेव मिश्र का, फुलिया का, राम पेरितिया का मठ जो धर्म का केंद्र है, लेकिन वह काम कुंठा से पूरी तरह लिप्त है। चाहे बूढ़ा महंत सेवादास, चाहे उस महंत का चेला रामदास, काम कुंठा है। अपनी बेटी के समान लक्ष्मी कोठारिन का यौन शोषण करता है बूढ़ा महंत।
तो आंचलिक उपन्यास के जो तत्व हैं, पूरे गांव में विषमता व्याप्त है, मात्र तीन लोगों के पास गांव की पूरी जमीनें केंद्रित हैं। जमींदार, सॉरी तहसीलदार विश्वनाथ मलिक, रामकृपाल सिंह, खेलावन राम यादव, ये लोग संपन्न किसान हैं। बाकी गांव के किसान या तो भूमिहीन किसान हैं, बंधुआ मजदूर हैं। गांव की सीमा पर संथालों की एक टोली है। पूरा गांव जातिगत टोलों में विभाजित है। तो आंचलिक उपन्यास के तत्व ऐसे होते हैं, उन तत्वों के आधार पर मैला आंचल। आरंभ में ही रेणु लिखते हैं, यह है मैला आंचल, एक आंचलिक उपन्यास। इसमें धूल भी है, फूल भी है, गुलाब भी है, सुगंध भी है, कीचड़ भी है, मैं किसी से अपना दामन बचा कर नहीं आया। दोस्तों, प्रश्न संख्या छठा का जरा सी देखें। भारत दुर्दशा एक प्रतीकात्मक नाटक है। अब अगर आपको याद हो तो भारत दुर्दशा कुल छह अंकों में लिखा गया। एक जो पांचवा अंक है और पहला अंक है, पहले अंक में एक योगी लावनी गाता आता है और पांचवें अंक में सात सदस्यों की एक कमेटी बैठी है पुस्तकालय में, किताब खाने में। इन दो अंकों में सजीव पात्र हैं, बाकी चार अंकों में, कुल छह अंकों में नाटक लिखा गया है, प्रतीकात्मक पात्र हैं। चाहे वो भारत हो, चाहे वो आशा हो, निर्लजता हो, चाहे भारत भाग्य हो, चाहे भारत दुर्दैव हो, चाहे सत्यानाश फौजदार हो। जब हम गुलाम हों या जब हम गुलाम थे, या ऐसे समझिए, जब प्रतिपक्ष या दुश्मन मजबूत हो तो उसके खिलाफ कोई भी बात सीधे सीधे कह पाना बहुत कठिन है। प्रतिपक्षी के सामने, दुश्मन के सामने, दुश्मन यदि मजबूत है तो हम सीधी बात नहीं कह सकते। ऐसे में प्रतीकात्मकता अभिव्यक्ति की शैली बनकर आती है। जैसे छायावाद में शेरों के माद में आया आज सियार। सियार कौन? अंग्रेज। अंग्रेजों का प्रतीक सियार। और शेर किसका प्रतीक? भारतीयों का।
नवजागरण परक चेतना की अभिव्यक्ति जरूरी थी, लेकिन याद रखिए भारतेंदु युग में अंतर्विरोध भी था, राष्ट्रभक्ति भी थी और राजभक्ति भी थी। ऐसे में भारतेंदु जैसे रचनाकारों ने अपनी बात कहने की एक शैली अपनाई प्रतीकात्मक। सत्यानाश फौजदार, यानी भारत का जिससे सत्यानाश हुआ हो, तो किससे हुआ? हमारी अपनी कमजोरियों से। फौजदार यानी सेनापति। अब उसकी फौज में कैसे कैसे सैनिक हैं, फौजी हैं, तो रोग, धर्म, आलस्य, मदिरा, अंधकार, फूट, डाह, अपव्यय, समझ रहे हैं। ये हमारे समाज की अपनी कमजोरियों के रूप में इन्हीं से हमारा सत्यानाश हुआ। भारत दुर्दैव खलनायक है, लेकिन उसकी वेशभूषा देखिए, वो आधा मुसलमानी वेशभूषा में आधा क्रिस्तानी। इसका अर्थ है कि भारत सदियों से गुलाम रहा है। कभी तुर्क, अब तुर्क, अफगानों, मंगोलों, मुगलों के द्वारा हम गुलाम हुए और उसके बाद अंग्रेजों के द्वारा, यानी यूरोप, यूरोपीय देशों के द्वारा, यानी फ्रांसीसी भारत पर आए, डच आए, पुर्तगीज आए, अंग्रेज आए। ऐसे ही आप देखेंगे तो जो नायक भारत है वो नाटक के दूसरे अंक में उपस्थित होता है। श्मशान में भारत दुर्दैव के डर से छिप रहा है। श्मशान प्रतीक है किसका? अंग्रेजों ने हमें लूट करके श्मशान बना दिया। ये भारत कुत्ता कौआ सियारों से घिरा हुआ है, फटेहाल है, यानी भारत गरीबी की दशा में, विपन्नता की दशा में जी रहा है, मरणासन्न स्थिति में है। मरने के बाद कुत्ता कौआ सियार लाश को नोच नोच करके खा जाते हैं ऐसे पशु पक्षी जीव। यानी भारत को लूट करके, नोच खसोट करके अंग्रेजों ने मृत्यु के कगार पर खड़ा कर दिया है। अब ऐसे ही देखेंगे भारत भाग्य अंतिम छठे अंक में उपस्थित होता है और अपनी ही छाती में कटार घोंप के आत्महत्या कर लेता है। यह भी प्रतीक है कि भारत अभी तक मूर्छित है, लेकिन भारत की दुर्दशा जो हुई वो भाग्यवाद के कारण है, क्योंकि भाग्यवाद आवरण है पाप का। दैव दैव आलसी पुकारे, जो आलसी होते हैं वो भाग्यवादी होते हैं, और जो भाग्यवादी होते हैं वो कर्म नहीं करते, वो पराधीन होते हैं, परनिर्भर होते हैं, निर्लज होते हैं, आशा के सहारे जीते हैं।
यहाँ भाग्यवाद आत्महत्या करता ही इस बात का प्रतीक है कि अब भारत जब मूर्छा से जगेगा तो वह भाग्य नहीं कर्म के सहारे आगे बढ़ेगा, क्योंकि भारत का अब तक मित्र भाग्यवाद रहा है, अब कर्मवाद के आगे बढ़ेगा। जो कर्मशील होते हैं, जो स्वनिर्भर होते हैं, वो किसी के गुलाम नहीं होते। भारत को आज़ादी जरूर मिलेगी। तो ये प्रश्न संख्या छः का सी है। क्यों प्रतीकात्मकता है, आप इसे कर पाएंगे। दोस्तों सातवां का जो ये प्रश्न है वो तीन प्रश्नों में बंटा है। आषाढ़ का एक दिन में नाट्य वस्तु में मंचन क्षमता की सुरक्षा एक प्रश्न, भावना यथार्थ का सामंजस्य और जीवन की कटुता असफलता, तीन प्रश्न है। सबसे पहले समझिए कि मंचन क्षमता की सुरक्षा, नाट्य वस्तु। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश का नाटक है, कुल तीन ही अंक है और तीनों अंक में मात्र एक दृश्य है, मात्र एक दृश्य है। दृश्य कम होगा, अंक होगा, तो वह नाटक मंचन क्षमता को सुरक्षित करेगा। पात्र बहुत कम है इसमें, वस्तु विन्यास एक ही दृश्य में देखिए, पहले चार घड़े हैं, फिर अंतिम अंक में एक ही घड़ा। पहले घड़े ढके हुए अनाज से भरे, अंतिम अंक में घड़े पर पूरी काई जमी है, उसका ढक्कन खुला हुआ है, घर में अनाज नहीं है। पहले अंक में दरो दीवार पर लिपाई पोताई है, स्वस्तिक चिन्ह है। तीसरे अंक में लिपाई पोताई झड़ गई है। पहले अंक में कपड़े साफ सुथरे धुले हुए तह लगा के रखे गए हैं, तीसरे अंक में कपड़े मैले कुचैले बिखरे हुए हैं। ये क्या दर्शाता है? ये मंचन की सफलता। दर्शक समझ जाएगा कि मल्लिका के जीवन में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन आया है। संवाद छोटे हैं, चुभते हुए संवाद हैं, मार्मिक संवाद हैं। जिस नाटक में संवाद छोटे हों वो दर्शकों को, प्रेक्षकों को नाटक आसानी से बांधता है। हास्य व्यंग है। नाटक के दूसरे अंक में अनुस्वार अनुनासिक का जो संवाद है या रंगिणी संगिणी, उसमें हास्य व्यंग है। तो इसमें मंचन की क्षमता तो है ही, और जैसा कि अभी आपको बताया कि भावना और यथार्थ, नाटक के पहले अंक में ही भावना और यथार्थ का द्वंद्व है और इनके बीच सामंजस्य भी है। माँ कहती है मैं घर में दुकेली कब रहती हूँ, तुम्हारे रहते अकेली नहीं रहती। पुत्री भावना में है, माँ यथार्थ में है, समझिए। और तीसरा प्रश्न, जीवन की कटुता। आषाढ़ का एक दिन सिर्फ मल्लिका की ही त्रासदी का नाटक नहीं है, बल्कि पूरे जीवन त्रासदी का नाटक है। विलोम कहता है, विलोम क्या है? एक असफल कालिदास, और कालिदास एक सफल विलोम। बात को समझिए, प्रियंगु मंजरी की असफलता क्या है? उसे कालिदास तो मिलता है लेकिन कालिदास का मन नहीं मिलता। विलोम को मल्लिका तो मिलती है लेकिन मल्लिका का तन मिलता है, मन रहित तन प्राप्त होता है। मातुल की क्या पीड़ा है? उसका भांजा जो है उसे समझ नहीं पाता है। अंबिका की पीड़ा क्या है? उसकी पुत्री मल्लिका उसे नहीं समझ पाती। और मल्लिका की त्रासदी क्या है? मल्लिका की त्रासदी है कि वह जिससे प्रेम करती है उसके अलावा कोई और विकल्प नहीं स्वीकार करना चाहती, फिर भी नाना करते भी विलोम के साथ उसे समझौता करना पड़ता है। वो कहती भी है, तुमने वारांगना का यह रूप भी देखा है। कालिदास की पीड़ा क्या है? जिससे प्रेम उससे विवाह नहीं, जिससे विवाह उससे प्रेम नहीं। इसीलिए जीवन की सफलता और कटुता का नाटक है, भावना और यथार्थ के द्वंद्व और सामंजस्य का नाटक है, और रंगमंचीय क्षमताएं इसमें देखी गई हैं। क्या आसान है? समझ सकते हैं, कर सकते हैं, लिख सकते हैं। दोस्तों, प्रश्न संख्या जो सातवां का बी है कि दिव्या उपन्यास का मूल प्रतिपाद्य मार्क्सवादी विचारधारा का प्रतिपादन है। सबसे पहले समझिए, यशपाल ने लिखा कि दिव्या अतीत या इतिहास नहीं, ऐतिहासिक कल्पना मात्र है। उपन्यासकार ने लिखा कि अतीत स्वर्णिम नहीं होता, अतीत विश्वास नहीं, विश्लेषण की वस्तु है। उपन्यास दिव्या में यशपाल ने लिखा कि मेरे राजनैतिक विचार, मेरे साहित्यिक विचार मेरे राजनैतिक कार्य से अभिन्न रहे, यानी जो मेरी विचारधारा है मार्क्सवादी, उसी विचारधारा को अपने साहित्य में दर्शाता हूँ। उपन्यास में यशपाल ने एक बौद्ध काल की कथा ली और दिखाया कि जिसे पुनरुत्थानवादियों ने स्वर्णिम काल कहा, उस अतीत में भी एक राजकुल की कन्या, एक बहुत बड़े अधिकारी, महाधर्मस्थ की कन्या, आचार्य देव शर्मा की प्रपौत्री भी उस काल में यदि दासी दारा बनने पर और वहां से वेश्या अंशुमाला बनने पर विवश हो तो आम जनजीवन की क्या पीड़ा थी। जिस काल में दास व्यापार हो, वेश्यावृत्ति हो, बच्चों की खरीद फरोख्त की जाती हो, समाज के लोग आपस में सांप्रदायिक घृणा के शिकार हों, हम आंतरिक कलह षड्यंत्र से ग्रसित हों, बाह्य आक्रांताओं की पीड़ा झेल रहे हों, उस समाज में भी कई प्रकार की यातनाएं थीं। इसलिए मार्क्सवादी दृष्टिकोण ये कहता है कि अतीत नहीं वर्तमान की बात करो।
मार्क्सवादी दृष्टिकोण कहता परलोक नहीं इस लोक की बात करो। मार्क्सवादी दृष्टिकोण धर्म को अफीम मानता है और इस उपन्यास में आप देखेंगे कि धर्म के कारण ही जीवन की यातना है। मनुष्य कर्ता होकर भी भोगता है, सामाजिक विधानों के हाथों कठपुतली है। दिव्या वर्णाश्रम धर्म और बौद्ध धर्म के कारण ही यातना का शिकार होती है, इसलिए अंत में वह आश्रय मांगती है मारिस से, जो भौतिकतावादी मार्क्सवादी धर्म में विश्वास करता है। करेक्ट है दोस्तों। प्रश्न संख्या सातवें का जो सी है, मन्नू भंडारी का महाभोज राजनीति में दलित समाज की त्रासदी। महाभोज एक राजनैतिक यथार्थवादी उपन्यास है, चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो। राजनीति किसी भी विचारधारा की हो, किसी भी सत्ता की हो, आम जनमानस के लिए सुरक्षित नहीं है। इसलिए मन्नू भंडारी ने इस उपन्यास में कुछ डायलॉग लिखे। कुर्सी और इंसानियत में बैर है, कुर्सी के पाए इंसानियत के खाद पर ही अच्छी तरह पनपते हैं। फिर लिखा मन्नू भंडारी ने, इधर राजनीति में एक ऐसी मारक हवा बही जिसने बड़े बड़े नेताओं की रीढ़ को सरका कर दुम में मिला दिया। फिर मन्नू भंडारी ने लिखा कि ढोल पीटने और दुहाई देने के लिए तो लोकतंत्र है, परंतु लोक बेमाने और तंत्र मुट्ठी भर लोगों की मनमानी बनकर रह गया है। फिर मन्नू भंडारी ने इसी उपन्यास में लिखा कि जिस देश में देवतुल्य राजनेताओं की परंपरा हो, वहां राजनीति का ऐसा अधपतन। फिर मन्नू भंडारी ने लिखा, एक महिला होकर ऐसा यथार्थ। वह लिखती हैं कि यूं तो धोती के नीचे सभी नंगे होते हैं, पर इस ससुरी राजनीति में लोग धोती के ऊपर भी नंगे होते हैं। और दा साहब, उनकी तो धोती के नीचे भी एक धोती ही मिलेगी, खाल खींचो तब जाकर के दा साहब की नंगई उभरेगी। आप समझ सकते हैं कि उन्नीस सौ उनासी में जो उपन्यास लिखा गया, इसमें राजनीति का अपराधीकरण किस प्रकार बढ़ता जा रहा था। राजनेता, पुलिस, प्रशासनिक अधिकारी, मीडिया, अपराधी, ये सब मिलकर बीसू और बिंदा जैसे आम जनमानस का, सीधे साधे लोगों का, दलितों का महाभोज उड़ाने पर आमादा थी। प्रश्न देखिए।
बीसू की मौत को सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों अपने पक्ष में करना चाहता है, लेकिन जब सुकुल बाबू की सरकार थी तो भी बीसू नक्सलवादी घोषित करके जेल में डाल दिया गया था और वहां से मानसिक विक्षिप्त होकर लौटता है। और दा साहब की सरकार में तो बीसू की हत्या ही हो जाती और हत्यारे जोरावर सिंह को दा साहब पूरी तरह बचाती हैं। दा साहब की राजनीति की धर्म नीति कुछ ऐसी है जहां ईमानदार अधिकारियों को सस्पेंशन, इसलिए सिटी एसपी सक्सेना सस्पेंड कर दिए जाते हैं और बेईमान डीआईजी सिन्हा प्रमोट हो जाते हैं। लोचन भैया जैसे ईमानदार राजनेताओं के लिए जगह नहीं है, लेकिन चौधरी, राव, बापट, मेहता जैसे बेईमान नेताओं को मंत्रिमंडल में हमेशा जगह मिलती है। बीसू और बिंदा को वो राजनीति हजम नहीं कर पाती, इसीलिए बीसू की हत्या कर दी जाती है उस राजनीति में और बिंदा को जेल भेज दिया जाता है बिना किसी अपराध के। तो प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि महाभोज में इस प्रकार उपन्यास में राजनीति दलित समाज की त्रासदी को उद्घाटित करता है, बीसू और बिंदा के लिए किस प्रकार यह राजनीति सुरक्षित नहीं है। दोस्तों, प्रश्न संख्या आठ का ए, स्कंदगुप्त नाटक राष्ट्रीय उन्नति की संवेदना को प्रकट करता है। स्कंदगुप्त नाटक राष्ट्र की उन्नति यानी राष्ट्रीय जागरण, और राष्ट्रीय जागरण का क्या अर्थ है? नवजागरण परक चेतना, अतीत की चर्चा। प्रसाद ऐतिहासिक नाटककार हैं, उन्होंने इतिहास का सर्जनात्मक प्रयोग किया। जयशंकर प्रसाद ने नाटक विशाख में लिखा कि अतीत का अनुशीलन कोई भी जाति वर्तमान के आदर्श को संगठित करने के लिए करती है। जयशंकर प्रसाद अपने नाटकों में तीन कालखंडों को विशेष स्थान देते हैं, मौर्य काल, गुप्त काल, हर्ष काल। और भारतीय इतिहास में ये तीनों काल स्वर्णिम माने गए। स्कंदगुप्त गुप्तकालीन परिवेश को उद्घाटित करता है। प्रसाद जी एक संकेत रखते हैं, यदि हम गुप्त काल में शकों और हुणों को खदेड़ भगाए तो फिर अंग्रेजी औपनिवेशिक पराधीन भारत में हम अंग्रेजों को क्यों नहीं भगा सकते? सीधी सी बात है कि उस समय गुप्त काल में भी हिंदू और बौद्ध जनता आपस में टकरा रही थी और इसीलिए आक्रांता हम पे आक्रमण करते हैं। स्कंदगुप्त नाटक में खिंगिल की चर्चा है जो आक्रमणकारी है, हुण आक्रांता है। प्रसाद जी संकेत देते हैं कि इस समय अंग्रेजी पराधीन भारत में भी हिंदू और मुसलमान जनता टकरा रही है और इसीलिए अंग्रेजी गुलामियत के हम शिकार हैं। यदि राष्ट्रीय जनता विदेशी संस्कृति की नकल छोड़ दे, राष्ट्रीय भावों को पहचाने, सांस्कृतिक जागरण से जुड़े, उदार राष्ट्रीयता को समझे, यानी सांप्रदायिकता को छोड़कर मानवीय मूल्यों की एकता के साथ आगे बढ़े, नारी सशक्तिकरण की बात करें, प्रसाद के नाटकों में नारी सशक्त किरदार के रूप में रही है। प्रसाद के नाटकों में पुरुष पात्र ही सिर्फ राष्ट्रीय पराधीनता का विरोध नहीं करते, बल्कि नारी पात्र भी राष्ट्रीय अस्मिता के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। तो इन मूल्यों के द्वारा हम आज़ादी या राष्ट्र की उन्नति को हासिल कर सकते हैं। प्रसाद के नाटकों में मानवीय मूल्यों, उदार राष्ट्रीयता, स्वदेशी चेतना के साथ एक और बहुत बड़ी बात की गई है, समर्पण, त्याग। राष्ट्र की वेदी पर व्यक्तिगत भावनाओं की कोई जगह नहीं है। इस नाटक के अंत में भी देवसेना और स्कंदगुप्त अपने व्यक्तिगत भावों को, व्यक्तिगत भावनाओं को, अपने प्रेम को, अनुराग को राष्ट्र की उन्नति के लिए समर्पित कर देते हैं, त्याग कर देते हैं। तो ये है स्कंदगुप्त का मूल भाव। वास्तव में ये प्रश्न स्कंदगुप्त की मूल संवेदना ही है। दोस्तों, प्रश्न संख्या जो आठ का बी है, श्रद्धा भक्ति निबंध में प्रेम, श्रद्धा और भक्ति का अंतर संबंध, शुक्ल जी का निबंध है ये। और आप लोग खूब डायलॉग पढ़े हो कि प्रेम में घनत्व अधिक होता है, श्रद्धा में क्षैतिजीय विस्तार अधिक होता है, प्रेम एकांतिक होता है, श्रद्धा सामाजिक भाव है। प्रेम में एक व्यक्ति के प्रति एक या दो ही व्यक्ति का हो सकता है, लेकिन श्रद्धा में एक व्यक्ति के प्रति पूरे समाज की हो सकती है। जब किसी व्यक्ति में हम विशेष गुण, विशेष योग्यता को देखकर उसके आगे आदर से सिर नवाएं, उसकी निंदा न सुन सकें, उसकी तरक्की में प्रसन्न हों, तो समझिए यही श्रद्धा है। प्रेम जी के, शुक्ल जी कहते हैं श्रद्धा और प्रेम का योग ही भक्ति है।
और फिर भक्ति, श्रद्धा और प्रेम, इन सब का भी अंतर स्पष्ट करते हैं। बड़ा सीधा साधा निबंध है और प्रश्न भी बड़ा सीधा साधा है, आसान है। दोस्तों, अंतिम प्रश्न बहुत मार्मिक है, चीफ की दावत। चीफ की दावत एक ऐसी कहानी है जिसमें एक तरफ एक अधिकारी पुत्र है और उसकी अधेड़ विधवा माँ, या अधेड़ ना कहें वृद्धा विधवा माँ कहें, जिसकी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं, चेहरे से रौनक चली गई है, सर से बाल उजड़ गए हैं और जो सौंदर्य है वो वृद्धावस्था और अभाव के कारण उसकी जगह कुछ हद तक चेहरा कुरूप सा दिखने लगा है, वो माँ है। जो पुत्र शामनाथ को पढ़ाने के लिए अपनी सुहाग सूचक चूड़ियाँ बेच देती है, अपने गहने बेच देती है ताकि बेटा कुछ पढ़ लिख के आगे बढ़े। लेकिन आज जो परिवेश है या नई कहानियों की संवेदना है कि व्यक्ति मूल्यों से बेगानापन का शिकार है। एक पुत्र माँ की पीड़ा को नहीं समझता, वह अपने घर पर अमेरिकन चीफ को दावत दिया हुआ है। घर की फालतू कबाड़ वाली चीज़ों को तो वह अलमारियों के पीछे छिपा देता है, लेकिन माँ को जीवित कबाड़ समझता है। इस माँ को कहाँ छिपाए? अपने इस वृद्धा माँ को वह ना तो सोने देता है, क्योंकि लगता है कि माँ खराटे लेने लगेगी और इससे उसकी बेइज्जती होगी। इतना ही नहीं, वह माँ को पीछे के दरवाजे से उसकी सहेली से भी मिलने नहीं जाने देना चाहता, क्योंकि सहेली का फिर से आना जाना शुरू हो जाएगा। आज की पीढ़ी पिछली पीढ़ी की भावनाओं को समझ नहीं पाती, ना उनकी कद्र करती है। शामनाथ जिस माँ को अपनी तरक्की में आरंभ में बाधक मानता है, बॉस से छिपाना चाहता है, घटना प्रसंग में या यूँ कहें कि नियति ने बॉस को इसी माँ से मिलवा दिया। बॉस देख लेता है और कहता है व्हाट ए पुअर लेडी। जरा सोचिए, एक अधिकारी की माँ को बॉस देख करके सहानुभूति से भर जाए तो ये कैसा अधिकारी रहा होगा शामनाथ। लेकिन जैसे अमेरिकन अधिकारी ये जानता है कि इसकी माँ गांव घर की है, तो वह गांव घर की फुलकारियों को देखना चाहता है, गांव की कलाकृतियों, गांव के संगीत को जानना चाहता है।
और अब शामनाथ को लगने लगता है कि जो मेरी माँ मेरी तरक्की में, मेरी पदोन्नति में बाधक थी, अब वही माँ मेरी तरक्की की सीढ़ियाँ बन गई हैं। प्रश्न देखिए, चीफ की दावत कहानी नौकरशाही में मानव मूल्यों का अधपतन तथा दो पीढ़ी के अंतराल का सूक्ष्म विभाजन इसमें पाया जाता, पीढ़ी संघर्ष। चीफ की दावत भीष्म साहनी की कहानी है, आधुनिक भावबोध की कहानी है, नई कहानी धारा की कहानी है, एक दुनिया समानांतर की कहानियों की श्रेणी की कहानी है। चर्चा करें पंद्रह नंबर। दोस्तों प्रश्न बड़े सीधे सीधे पूछे जा रहे हैं। हिंदी साहित्य एक ऐसा Optional है कि ढंग से कोई सात, साढ़े सात महीने, साढ़े छः से साढ़े सात महीने के भीतर कक्षा में दे दीजिए। लाइव क्लास से जुड़ जाइए। ऑनलाइन क्लास आजकल बहुत ज़्यादा सरल है, आसान है, घर बैठे ही क्लास का आनंद लीजिए। तो हिंदी साहित्य का कोई भी प्रश्न बाहर से नहीं आता, समझ होनी चाहिए प्रश्नों पर। यदि ढंग से लिखें तो इस विषय से अधिक अंकदायी और सफलता के लिए इससे अधिक सुरक्षित और कोई विषय नहीं है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी सफलता के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। जल्दी से आप सब कलेक्टर बने, यही शुभकामनाएं। नमस्ते दोस्तों, thank you.